नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Wagering Agreement, जो हमें दिया गया है section number 30 of the Indian Contract Act 1872 के अंदर। सेक्शन नंबर 30 के अंदर Wagering Agreement को लेकर कोई भी डेफिनेशन नहीं दी है। तो सेक्शन नंबर 30 ने हमें सिर्फ इतनी सी बात कही है कि अगर आप कोई भी एग्रीमेंट करते हो बाय वे ऑफ वेजर, यानी अगर आप कोई Wagering Agreement कर रहे हो तो वो एग्रीमेंट आपका वॉइड होगा। तो Wagering Agreement हमारा वॉइड होता है, ये बात हमें पता चल चुकी है। लेकिन Wagering Agreement होता क्या है, ये बात हमें उसके जनरल मीनिंग को देखकर समझनी होगी। तो अगर मैं जनरल सेंस में बात करूं, वेजर का मतलब क्या होता है, बेट, यानी आप बैटिंग लगाते हो, शर्त लगाते हो। जब बैटिंग के अंदर पैसा इन्वॉल्व हो जाता है तो उसको हम सट्टा बोलते हैं। तो सट्टे वाले एग्रीमेंट ही हमारे Wagering Agreement कहलाते हैं। यही बात यहाँ पर कही गई है, एक बार इसको देख लेते हैं। Section 30 only says that agreement by way of wager are void. तो सेक्शन नंबर 30 ने हमें सिर्फ इतना ही बताया कि Wagering Agreement हमारे वॉइड होते हैं। No clear definition of wagering agreement has been given in the Indian Contract Act. The word wager means bet. तो वेजर का जनरल मीनिंग क्या निकला, बेट, यानी वेजरिंग का मतलब हो गया बैटिंग करना। आप बैटिंग कर रहे हो, सट्टा लगा रहे हो। इसका एक एग्जांपल देखते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। दो पार्टीज हैं यहाँ पर, ए और बी। ए कहता है कि ट्यूसडे को बारिश नहीं होगी, जबकि बी कहता है कि ट्यूसडे को बारिश होगी। तो दोनों के बीच आपस में शर्त लग गई सौ सौ रुपए की। ए ने बोला अगर ट्यूसडे को बारिश हो गई तो मैं तुझे 100 रुपए दूँगा। बी ने बोला अगर ट्यूसडे को बारिश नहीं हुई तो मैं तुझे 100 रुपए दूँगा। तो यहाँ पर दोनों के बीच शर्त लग गई। यही शर्त आपकी जिसके अंदर मनी की इन्वॉल्वमेंट होती है वो आपकी बैटिंग कहलाएगी, यानी Wagering Agreement कहलाएगी। और सेक्शन नंबर 30 कहता है आप इस तरीके का कोई भी एग्रीमेंट करते हो तो वो आपका वॉइड होगा। यही एग्जांपल है हमारा, देख लेते हैं एक बार इसको। A and B agree with each other that if it rains on Tuesday, अगर बारिश होती है ट्यूसडे को तो A will pay rupees hundred to B, क्योंकि ए कह रहा था बारिश नहीं होगी। And if it does not rain on Tuesday B will pay hundred rupees to A, क्योंकि बी ने यहाँ पर कहा था कि बारिश होगी। Such an agreement is a wagering agreement and hence void. तो यहाँ पर आपको क्या क्या समझ में आया कि दो पार्टीज हैं, दोनों के बीच आपस में बैटिंग होती है जिसके अंदर इन्वॉल्वमेंट ऑफ मनी होता है, और दोनों ही पार्टीज जो है एक अनसर्टेन इवेंट के ऊपर शर्त लगा रहे हैं, यानी बारिश होना या ना होना ना ही ए के हाथ में है ना ही बी के हाथ में है। ये एक अनसर्टेन इवेंट है। तो यही बात हमें बोली गई है कि Wagering Agreement की अगर हम डेफिनेशन को देखें, the term wagering agreement or wager may be defined as an agreement in which one person agrees to pay certain amount of money to the other person on the happening or non-happening of a specified uncertain event. तो आगे देखते हैं, a wager is a game of chance. तो वेजर हमेशा गेम ऑफ चांस होता है। चांस की बात है कि या तो ये पार्टी जीतेगी या तो वो पार्टी जीतेगी, इन विच विनिंग और losing is wholly dependent on specified uncertain event, यानी जीत और हार, कौन जीतेगा कौन हारेगा, ये टोटली डिपेंडेंट है एक स्पेसिफाइड अनसर्टेन इवेंट पे, एक ऐसा इवेंट जो कि अनसर्टेन है, पता नहीं होगा कि नहीं होगा, लेकिन टोटली उसके ऊपर डिपेंड करती है कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज की हार और जीत। It may be noted that the contracting parties should not have any interest in the contract other than the amount which they win or lose. तो यहाँ पर क्या बोला गया है, Wagering Agreement के अंदर जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज हैं, यानी जो बैटिंग कर रही हैं, जो गैम्बलिंग कर रही हैं, वो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज का बैटिंग अमाउंट के अलावा कोई भी अदर इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए। अगर हम ऊपर वाले एग्जांपल में देखें, बारिश हो या ना हो, ए और बी में से किसी को भी कोई फर्क नहीं पड़ता, उनको तो सिर्फ अपने बैटिंग अमाउंट यानी हंड्रेड रुपीज से फर्क पड़ता है। तो यहाँ पर बारिश होने या ना होने से ए और बी का अपने आप में कोई फायदा नहीं है, इंडिविजुअली उनका कोई पर्सनल बेनिफिट नहीं है, बस उन्होंने एक अनसर्टेन इवेंट बारिश को पकड़ा और उस पर सट्टा लगा दिया। लेकिन अगर ऐसा हो कि ए और बी दोनों आपस में गैम्बलिंग कर रहे हैं और ए कह रहा है बारिश नहीं होगी, बी कह रहा है बारिश होगी, बी इसीलिए कह रहा है बारिश होगी क्योंकि वो एक फार्मर है, तो बारिश होगी तो उससे बी को फायदा होगा। वो बात अलग है कि वो बैटिंग अमाउंट भी जीत जाएगा, लेकिन उसका एक दूसरा पर्सनल बेनिफिट भी है बारिश होने पर। तो इस केस में अगर बी का एक दूसरा बेनिफिट है अदर देन बैटिंग अमाउंट, एक दूसरा इंटरेस्ट है, तो यहाँ पर ये जो ए और बी के बीच एग्रीमेंट हुआ है इसको हम Wagering Agreement नहीं कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज का अदर देन बैटिंग अमाउंट कोई दूसरा इंटरेस्ट भी शो कर रहा है। तो यही बात यहाँ पर बोली गई है कि कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज का कोई दूसरा इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए अदर देन बैटिंग अमाउंट। इसको एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। नीचे एग्जाम्पल देखो, an agreement between A and B which provides that if Pakistan cricket team beats Indian cricket team, A will pay rupees 5000 to B, and if Indian cricket team beats Pakistan cricket team, B will pay rupees 5000 to A. The agreement is a wager. तो ये एग्रीमेंट हमारा वेजर है। दो पार्टीज है ए और बी। ए कह रहा है इंडिया जीतेगी, बी कह रहा है पाकिस्तान जीतेगी। दोनों के बीच आपस में शर्त लग गई पांच पांच हजार रुपए की। तो इंडिया अगर हार गई तो ए बी को पांच हजार रुपए देगा, और अगर इंडिया जीत गई तो बी ए को पांच हजार रुपए देगा। तो यहाँ पर ये दोनों क्या कर रहे हैं, ये दोनों गैम्बलिंग कर रहे हैं, बैटिंग कर रहे हैं। किस चीज के ऊपर कर रहे हैं? एक अनसर्टेन इवेंट के ऊपर कर रहे हैं जो कि है क्रिकेट मैच। अब क्या यहाँ पर इन दोनों का कोई पर्सनल इंटरेस्ट है अदर देन बैटिंग अमाउंट, कोई दूसरा इंटरेस्ट है? बिल्कुल भी नहीं। हाँ वो बात अलग है, आप कहोगे कि देशभक्ति की बात है, इंडिया जीतेगी तो इंडियंस को तो खुशी होगी, वो अलग बात है। लॉ आपके इमोशंस को नहीं देख रहा, लॉजिकली सोचो, इंडिया जीते चाहे पाकिस्तान जीते, इनका आपस में कोई पर्सनल इंटरेस्ट है किसी भी तरीके का, सिवाय पांच हजार को छोड़ के? दोनों तो यहाँ पांच हजार रुपए कमाने बैठे हैं। इसी बात को और अच्छे से समझो, यहाँ पर नीचे एक नोट दिया हुआ है, इसको देखो, इस contract of insurance a wagering contract. क्या contract of insurance wagering contract होता है? अब देखो, अगर एक इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट की मैं बात करूं तो इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या-क्या चीजें प्रेजेंट होती हैं। कोई भी पर्सन इंश्योरेंस लेता है, लेट सपोज कोई अपनी कार का इंश्योरेंस ले रहा है, तो उस पर्सन ने कार का इंश्योरेंस क्यों लिया? ताकि कार को अगर कल को कोई नुकसान हो जाता है तो इंश्योरेंस कंपनी उसके नुकसान की भरपाई कर देगी, यानी जो भी लॉस उसको होगा कार से रिलेटेड उसकी रिकवरी उसे इंश्योरेंस कंपनी से हो जाएगी। इसीलिए कोई भी पर्सन इंश्योरेंस लेता है। तो इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या-क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस के अंदर भी एक अनसर्टेन इवेंट होता है, या तो कल को कार को कुछ होगा या तो नहीं होगा, यानी हैपनिंग और non happening of uncertain event तो यहाँ पर भी मौजूद है। अगर कार को कुछ होता है तो एक पार्टी दूसरी पार्टी को पैसा पे करेगी, यानी इंश्योरेंस कंपनी जो है इस पर्सन को पैसा पे करेगी। तो लगभग लगभग सभी बातें ऐसी हैं जो लगता है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस जो है एक Wagering Agreement है, लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट है जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस के अंदर होता है लेकिन Wagering Agreement के अंदर नहीं होता। वो कौन सा पॉइंट है? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस के अंदर इंश्योरेबल इंटरेस्ट होता है। अब ये इंश्योरेबल इंटरेस्ट क्या होता है? इंश्योरेबल इंटरेस्ट का मतलब कि जो पर्सन इंश्योरेंस ले रहा है और जिस चीज का इंश्योरेंस ले रहा है उस चीज की सेफ्टी के बारे में वो सोचता है, यानी उसका एक इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, वो इंश्योरेंस करवाना चाहता है अपने उस इंटरेस्ट का। जिस पर्सन ने कार का इंश्योरेंस करवाया उस पर्सन का कार के अंदर इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, वो पर्सन यही चाहेगा कि इस कार को कुछ ना हो। वो ऐसा कभी नहीं सोच सकता कि जल्दी से जल्दी मेरे कार को कुछ हो जाए और मैं इंश्योरेंस कंपनी से अपने पैसे को क्लेम कर सकूं। तो कोई भी ओनर अपनी प्रॉपर्टी के बारे में ऐसा कभी नहीं सोचेगा। या फिर अगर कोई पर्सन अपने फैमिली मेंबर का लाइफ इंश्योरेंस करवाता है तो वो कभी भी ऐसा नहीं सोचेगा कि मेरे इस फैमिली मेंबर को कुछ हो जाए ताकि मैं इंश्योरेंस कंपनी से पैसा क्लेम कर सकूं। ऐसा कभी नहीं सोचा जाता, क्योंकि यहाँ पर उस पर्सन का उसकी प्रॉपर्टी या फिर उस फैमिली मेंबर के ऊपर इंश्योरेबल इंटरेस्ट होता है, यानी वो खुद उनको प्रोटेक्ट करना चाहता है। कभी भी कोई भी पर्सन उस चीज का इंश्योरेंस नहीं लेता जिस चीज का वो ओनर नहीं है। कभी ऐसा सुना है आपने कि कोई पर्सन जो है अपने पड़ोसी के घर का इंश्योरेंस ले रहा है, अगर उसने करवा दिया तो वो क्या चाहेगा कि जल्दी से जल्दी घर को आग लगे, घर जल जाए ताकि मैं इंश्योरेंस कंपनी से पैसा क्लेम कर सकूं। तो उसका कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट है अपने पड़ोसी के घर में? बिल्कुल नहीं है। अगर कोई पर्सन किसी दूसरे की कार का, बाइक का इंश्योरेंस करवाए तो उसमें उसका कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट है? कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं है। जो मर्जी होता रहे उसको, उसको तो बस ये रहेगा फटाफट ये कार या बाइक गुम हो जाए ताकि मैं इंश्योरेंस कंपनी से इसका क्लेम ले लूं। तो इंश्योरेंस कंपनी भी इंश्योरेंस करने से पहले ये जरूर पूछती है कि आप जिस चीज का इंश्योरेंस करवा रहे हो क्या आपका उस चीज को लेकर इंश्योरेबल इंटरेस्ट है कि नहीं है। जबकि Wagering Agreement के अंदर कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं होता। Wagering Agreement की अगर मैं बात करूं, दो पर्सन आपस में सट्टा लगा रहे हैं, एक कह रहा है कि इंडिया जीतेगी, दूसरा कह रहा है कि पाकिस्तान जीतेगा। दोनों को फर्क क्या पड़ता है इंडिया जीते चाहे पाकिस्तान जीते, उनका अपना तो कोई पर्सनल लॉस नहीं है इसमें, उनको सिर्फ बैटिंग अमाउंट से मतलब है। तो Wagering Agreement के अंदर तो किसी भी तरह का कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं है, उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि अनसर्टेन इवेंट जो है वो हो या ना हो। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस के एग्रीमेंट कभी भी Wagering Agreement नहीं होते। In a contract of insurance the insured must have insurable interest. तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस के अंदर जो इंश्योर्ड होता है उसके पास हमेशा इंश्योरेबल इंटरेस्ट होता है। अभी इंश्योर्ड कौन होता है? इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट में दो पार्टीज होती है, एक वो पार्टी जिसने इंश्योरेंस लिया है और दूसरी इंश्योरेंस कंपनी। तो जिस पार्टी ने इंश्योरेंस लिया है उसको बोलते हैं हम इंश्योर्ड, और जो कंपनी है जिससे इंश्योरेंस लिया है उसको बोलते हैं इंश्योरर। तो इंश्योरर जो है इंश्योरेंस कंपनी होती है और जो पर्सन इंश्योरेंस लेता है वो इंश्योर्ड कहलाता है। तो यहाँ पर कहा गया है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस के अंदर हमेशा इंश्योर्ड का इंश्योरेबल इंटरेस्ट होता है। Without insurable interest it will be a wagering agreement. तो अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस के अंदर इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं हुआ तो वो एग्रीमेंट Wagering Agreement होगा, और Wagering Agreement हमेशा वॉइड होते हैं। ये बात हमें सेक्शन नंबर 30 ने बता दिया है। और Void Agreement कभी भी एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होते, ये बात आप ध्यान रखना। हमने अच्छे से Void Agreement के बारे में पढ़ा हुआ है। Void Agreement और illegal Agreement की एक अलग से मैंने वीडियो बना रखी है, आप जाके उसको देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि Void Agreement क्या होते हैं, illegal Agreement क्या होते हैं, दोनों के इफेक्ट क्या होते हैं, दोनों के बीच डिफरेंस क्या होता है, तो उसको आप अच्छे से समझ सकते हो। लेकिन यहाँ हम बात करें Void Agreement कभी भी एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होते। अगर ए और बी के बीच आपस में शर्त लगी, ए ने बोला इंडिया जीतेगी, बी ने बोला पाकिस्तान जीतेगा, कल को अगर इंडिया जीत जाती है तो क्या इस बात की कोई गारंटी है कि बी ए को पैसा दे देगा? अगर बी ने ए को पैसा नहीं दिया तो क्या ए उस पैसे की रिकवरी के लिए कोर्ट में जा सकता है? बिल्कुल नहीं जा सकता, क्योंकि Wagering Agreement है और Wagering Agreement वॉइड होता है और Void Agreement के लिए आप कोर्ट में नहीं जा सकते। Void Agreement कभी भी एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होता। तो जितने भी Wagering Agreement है, सट्टे के एग्रीमेंट है, गैम्बलिंग के एग्रीमेंट है, इनके अंदर दोनों पार्टीज आपस में बैटिंग तो कर लेती हैं, लेकिन कल को अगर एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को पैसा नहीं दिया तो आप उसकी रिकवरी के लिए कोर्ट में नहीं जा सकते, ये एग्रीमेंट वॉइड है। इसका एग्जांपल देखो नीचे, an example of insurable interest is a policy holder buying property insurance of their own house but not for their neighbour house. कोई भी पॉलिसी होल्डर यानी कोई भी पर्सन अगर इंश्योरेंस करवाता है तो वो अपने घर का इंश्योरेंस करवाएगा, ना कि कभी भी अपने पड़ोसी के घर का इंश्योरेंस, क्योंकि उसको अपने घर के इंश्योरेंस में इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, ना कि दूसरे के घर में। The person does not have insurable interest in any financial loss arising from damage to their neighbour house. तो उसके नेबर के हाउस को कल को कुछ भी हो जाए, आग लगे कुछ हो, उसको क्या फर्क पड़ता है, उसका कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट है ही नहीं, उसको अपने सामान की चिंता है, दूसरे के सामान की चिंता क्यों होगी। अभी हम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस को और डिटेल में देखेंगे जब हम Wagering Agreement के एक्सेप्शन पढ़ेंगे, वहां पर स्पेसिफिक पॉइंट है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस का, उसमें डिटेल में बात करेंगे इसके बारे में। नेक्स्ट है हमारा Essentials of a Wagering Agreement. आखिर एक Wagering Agreements के अंदर कौन-कौन से एसेंशियल्स होने चाहिए वो हम देखेंगे, या फिर इसको आप कह सकते हो conditions for an agreement to become a wager. पहला पॉइंट है हमारा अनसर्टेन इवेंट। तो हमें पता है Wagering Agreement के अंदर हमेशा जो इवेंट होता है जिसके ऊपर बेट लगाई जाती है वो इवेंट अनसर्टेन होता है। दोनों में से किसी भी पार्टी को ये नहीं पता होता कि इस अनसर्टेन इवेंट का रिजल्ट क्या होगा। The performance of an agreement must be dependent upon the happening or non happening of an uncertain event. तो जो परफॉर्मेंस करी जाती है एग्रीमेंट में, अब Wagering Agreement के अंदर क्या परफॉर्मेंस करी जाएगी, या तो कोई जीतेगा या कोई हारेगा, और जो हारेगा वो दूसरी पार्टी को पैसा पे करेगा। तो जो परफॉर्मेंस करी जा रही है Wagering Agreement में, ये डिपेंडेंट है, यानी डिपेंड करती है किसके ऊपर, अनसर्टेन इवेंट के हैपनिंग और नॉन हैपनिंग के ऊपर। तो आपका जो ये अनसर्टेन इवेंट है जिसके ऊपर बैटिंग करी जा रही है, ये इवेंट जो है पास्ट भी हो सकता है, प्रेजेंट भी हो सकता है, फ्यूचर भी हो सकता है। जनरली बैटिंग के केस में अनसर्टेन इवेंट फ्यूचर ही होता है, हम फ्यूचर के किसी अनसर्टेन इवेंट के ऊपर ही बैट करते हैं, लेकिन ये अनसर्टेन इवेंट पास्ट और प्रेजेंट भी हो सकते हैं। ऐसा एक केस लॉ के अंदर जजमेंट आया था, कोर्ट ने जजमेंट सुनाया था और कहा था कि जरूरी नहीं है आपका अनसर्टेन इवेंट फ्यूचर ही हो, वो पास्ट और प्रेजेंट भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर एक बात कही थी कि इवेंट आपका पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर कुछ भी हो सकता है, but the parties must be unaware about the result. लेकिन जो पार्टीज हैं जो बेट लगा रही हैं उनको उस अनसर्टेन इवेंट के रिजल्ट के बारे में पता नहीं होना चाहिए। सबसे पहले फ्यूचर अनसर्टेन इवेंट का एग्जांपल देखते हैं। There is a cricket match between India and Australia in Mumbai next week. तो एक क्रिकेट मैच होने जा रहा है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच मुंबई में, कब हो रहा है? नेक्स्ट वीक में। A and B enter into an agreement that A will pay 500 rupees to B if team Australia wins and B will pay rupees 500 to A if India wins. There is a wagering agreement and is void. तो ए और बी आपस में बेट कर रहे हैं, ए कह रहा है कि इंडिया जीतेगी, बी कह रहा है कि ऑस्ट्रेलिया जीतेगी। ए ने बोला कि अगर इंडिया हारी तो मैं तुझे 500 रुपए पे करूंगा, बी ने बोला कि अगर ऑस्ट्रेलिया हारी तो मैं तुझे 500 रुपए पे करूंगा। तो दोनों के बीच आपस में एग्रीमेंट हो गया जो कि वेजरिंग है और अल्टीमेटली वॉइड है। तो ये एग्रीमेंट जो है एक फ्यूचर अनसर्टेन इवेंट को लेकर हुआ है।
मैच कब है? Next week, uncertain event next week है, जिसके रिजल्ट के ऊपर जो है बैटिंग करी जा रही है। अब ये इवेंट यहाँ पर तो फ्यूचर में है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो अनसर्टेन इवेंट है वो पास्ट और प्रेजेंट हो। पास्ट अनसर्टेन इवेंट का एग्जांपल देखते हैं पहले। सपोज ए और बी दो पार्टीज हैं, दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं। वो एक दिन ऐसी बातचीत कर रहे होते हैं और बातचीत करते करते ए कहता है कि 1990 में एक मैच हुआ था इंडिया और इंग्लैंड के बीच। बी कहता है हाँ हुआ था। तो ए कहता है कि मुझे लगता है कि उस मैच में इंडिया जीती थी। बी कहता है नहीं, मुझे लगता है कि इंग्लैंड जीती होगी। जबकि दोनों में से किसी को भी नहीं पता कि जो मैच हुआ था 1990 में उसमें आखिर रिजल्ट क्या आया था, कौन जीता था। बस इतना पता है कि कोई मैच हुआ था। अब देखो बैटिंग करने वालों को तो एक बहाना चाहिए, वो किसी भी बात को लेकर बैटिंग कर सकते हैं, उनको सट्टा लगाना है। उन्होंने कोई फ्यूचर अनसर्टेन इवेंट नहीं पकड़ा तो पास्ट अनसर्टेन इवेंट पकड़ लिया, तो दोनों जो है आपस में पांच पांच सौ रुपए की शर्त लगा लेते हैं। जरूरी ये नहीं है कि आप फ्यूचर अनसर्टेन इवेंट के ऊपर बैटिंग कर रहे हो, पास्ट अनसर्टेन इवेंट के ऊपर कर रहे हो या प्रेजेंट अनसर्टेन इवेंट के ऊपर कर रहे हो, बट जरूरी ये है कि आप जिस भी अनसर्टेन इवेंट के ऊपर बैटिंग कर रहे हो वो अनसर्टेन इवेंट का रिजल्ट आपको नहीं पता होना चाहिए बैटिंग करते टाइम। यहाँ पर यही बात बोली गई है, parties must be unaware about the result. आप प्रेजेंट अनसर्टेन इवेंट का अगर मैं एग्जांपल दूं, लेट सपोज दोबारा से मान लेते हैं ए और बी दो दोस्त हैं, बाहर कहीं गए हुए हैं मार्केट में घूमने के लिए, उसी टाइम पर जो है इंडिया और पाकिस्तान का मैच चल रहा है। अब वो दोनों बाहर मार्केट में, तो उस टाइम पर वो मैच नहीं देख रहे, घर पहुंचते पहुंचते मैच खत्म हो जाता है। अब मैच खत्म हो जाता है, प्रेजेंट में ही वो बाहर घूम रहे हैं और प्रेजेंट में ही जो है मैच चल रहा है। अब दोनों के मोबाइल की बैटरी जो है वो डाउन हो गई, दोनों में से कोई भी जो है मोबाइल में भी मैच का रिजल्ट नहीं देख सकता। घर पहुंचने से पहले दोनों आपस में बैट करते हैं, ए बोलता है कि इंडिया जीती होगी, बी बोलता है पाकिस्तान जीता होगा, चल लगाते हैं एक एक हजार की शर्त, यानी यहाँ पर भी बैटिंग शुरू हो गई। और बैटिंग किस चीज के ऊपर हो रही है? एक अनसर्टेन इवेंट के ऊपर, जो कि प्रेजेंट अनसर्टेन इवेंट है। प्रेजेंट में मैच चला, खत्म हुआ, उसका रिजल्ट आ गया, उसके ऊपर ये लोग बैटिंग कर रहे हैं, इनको नहीं पता कि रिजल्ट क्या आया, यानी ये रिजल्ट से अनअवेयर है। तो अनसर्टेन इवेंट किसी भी तरीके का हो सकता है। सेकंड पॉइंट है हमारा म्यूचुअल चांस ऑफ गेन और लॉस, मतलब Wagering Agreement के अंदर जो है गेन और लॉस यानी हारने और जीतने का दोनों ही पार्टीज के पास म्यूचुअल चांस होना चाहिए। यानी 50% चांस अगर किसी का हारने का है तो 50% चांस ही उसके जीतने का भी होना चाहिए। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि एक पार्टी के पास जीतने का चांस ज्यादा है और हारने का चांस कम है, या दूसरी पार्टी के पास हारने का चांस ज्यादा है और जीतने का चांस कम है। इस तरीके की कोई भी बात नहीं होनी चाहिए। दोनों ही पार्टीज के पास म्यूचुअल चांस ऑफ गेन और लॉस होना चाहिए। Each party to the agreement must stand to win और loss. If an agreement one party may win and can not lose और ही may lose and can not win, then the agreement is not the wagering agreement. तो अगर किसी एग्रीमेंट के अंदर एक पार्टी सिर्फ जीत सकती है, उसके पास हारने का चांस नहीं है, या फिर कोई एक पार्टी सिर्फ हार सकती है, उसके पास जीतने का कोई चांस नहीं है, तो ऐसे एग्रीमेंट आपके Wagering Agreement नहीं कहलाएंगे। Wagering Agreement सट्टा है और सट्टे में कोई भी जीत सकता है, कोई भी हार सकता है। इसके ऊपर हमारा एक केस लॉ हुआ था 1930 में। इस केस के फैक्ट्स को ध्यान से सुनो। दो रेसलर थे, एक सर्टेन डे पे जो है एक रेसलिंग मैच होने वाला था पूना के अंदर। तो दोनों जो रेसलर थे उन्होंने आपस में एक एग्रीमेंट करा। एग्रीमेंट में क्या कहा गया था? एग्रीमेंट में कहा गया था कि एक सर्टेन डेट पर एक रेसलिंग मैच होगा और दोनों में से जो भी पार्टी मैच में जीतेगी उसको 1125 रुपीज मिलेंगे फ्रॉम द गेट मनी। यानी ये जो पैसा दिया जाएगा वो गेट मनी से दिया जाएगा। गेट मनी क्या होता है? जो पैसा मैच के अंदर टिकट बेच कर रिसीव किया जाता है, यानी रेसलिंग मैच चलेगा तो उसमें जो टिकट बिकेंगी, ऑडियंस जो उस मैच को देखने आएगी, उनसे जो पैसा इकट्ठा होगा उसको गेट मनी बोला जाता है। और उस पैसे में से 1125 रुपीस जीतने वाले रेसलर को मिलेंगे, ये बात एग्रीमेंट में लिखी गई। और एक और कंडीशन डाली गई एग्रीमेंट के अंदर कि अगर दोनों में से कोई भी पार्टी रेसलिंग मैच वाले दिन प्रेजेंट नहीं हुई, यानी रेसलिंग मैच वाले दिन दोनों में से जो भी पार्टी मैच में नहीं पहुंचेगी वो पार्टी जो है दूसरी पार्टी को 500 रुपीज पे करेगी। तो इस तरीके का एग्रीमेंट हुआ दोनों रेसलर्स के बीच में। अब हुआ क्या, मैच वाले दिन दोनों में से एक रेसलर जो है उस मैच में नहीं पहुंचा, तो दूसरे रेसलर ने जो है बोला कि एग्रीमेंट के हिसाब से अब ये मुझे 500 रुपए पे करेगा। तो जब 500 रुपए पे करने की बारी आई तो उसने बोल दिया नहीं देता। हमारे बीच जो एग्रीमेंट हुआ था ये एक Wagering Agreement था, हम सट्टा लगा रहे थे एक फ्यूचर अनसर्टेन इवेंट, हार और जीत के ऊपर सट्टा लगाया जा रहा था कि जो भी रेसलर जीतेगा उसको 1125 रुपए मिलेंगे। तो ये तो एक Wagering Agreement है और Wagering Agreement वॉइड होता है। ये बात कह दी उस रेसलर ने जो मैच में नहीं पहुंच पाया। अब वो 500 रुपए देने से ही मना कर रहा है, तो अब 500 रुपए उससे लेने के लिए दूसरा रेसलर जो है कोर्ट में चला गया और कोर्ट में जाके केस कर दिया। अब कोर्ट ने सारे मामले को सुना और फाइनली एक जजमेंट सुनाया, और जजमेंट में क्या कहा कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है इन दो रेसलर्स के बीच, ये एग्रीमेंट Wagering Agreement नहीं है। Wagering Agreement में one of the essential element ये होता है कि म्यूचुअल चांस ऑफ गेन और लॉस, यानी दोनों ही पार्टीज के पास हारने और जीतने का म्यूचुअल चांस होता है। इस एग्रीमेंट के अंदर जो 1125 रुपए पे करे जा रहे हैं वो उस रेसलर को मिलेंगे जो रेसलर जीतेगा। लेकिन ये बताओ ये 1125 रुपए क्या दूसरा रेसलर अपनी जेब से दे रहा है? ये जो 1125 रुपए जीतने वाले को मिल रहे हैं ये मैच के टिकट बेचकर इकट्ठे किए गए हैं, ना कि दूसरे रेसलर के जेब से जा रहे हैं। तो यहाँ पर जो है दोनों में से कोई भी मैच हारे या कोई भी मैच जीते, जो प्राइज मनी पे करना है वो किसी के भी जेब से नहीं जा रहा, तो हारने जीतने का तो कोई चांस नहीं है। अगर मान लो एक रेसलर जीत जाता है दूसरा हार जाता है, तो हारने वाला जीतने वाले को थोड़ा ना पैसे पे कर रहा है, तो जो जीतेगा वो जीतेगा, हारने का यहाँ पर कोई चांस नहीं है। तो इसीलिए ये एग्रीमेंट Wagering Agreement नहीं है। और अगर Wagering Agreement नहीं है तो आप जो रेसलर मैच में नहीं पहुंचा वो दूसरे को 500 रुपए पे करेगा। इस तरीके का एग्रीमेंट आपने आपस में किया था। मैं आपके लिए एक बार पढ़ देता हूँ उसको। Two wrestlers enter into an agreement that they will wrestle in Pune on a certain day. The party who fail to appear in the wrestling match will pay rupees 500 to the other party and the winning wrestler would get 1125 rupees from the gate money. One of them failed to appear in the wrestling match and the plaintiff sued him for rupees 500. The defendant contended that the agreement is void because it was a wagering agreement. The court observed that it was not a wagering agreement as there is no mutual chance of gain or loss. In this scenario, both parties could win but neither could lose because the money has been paid from the gate fees given by the public and not from the pocket of either party. तो क्लियर हो गया आपको। तो सेकंड एसेंशियल एलिमेंट है हमारा कि एग्रीमेंट में म्यूचुअल चांस ऑफ गेन और लॉस होना चाहिए। थर्ड एसेंशियल एलिमेंट है हमारा neither party to have control over the event. दोनों में से किसी भी पार्टी के पास किसी भी तरीके का कोई कंट्रोल नहीं होना चाहिए उस स्पेसिफाइड अनसर्टेन इवेंट के ऊपर। The parties to the contract should not have any control over the happening of the event one way or the other. If one party has the events in his hand, the transaction will not be a wager. तो अगर कभी भी किसी एक भी पार्टी के हाथ में वो अनसर्टेन इवेंट हुआ तो फिर उस केस में वो ट्रांजैक्शन वेजर नहीं होगी, क्योंकि अगर कोई भी एक पार्टी के पास अगर थोड़ा सा भी कंट्रोल हुआ उस ट्रांजैक्शन को अपने हिसाब से चलाने का, तो उस केस में फिर वो ट्रांजैक्शन चांस और लक की बात नहीं रह जाएगी, या फिर कहा जाए कि वो ट्रांजैक्शन जो है वो पूरी तरीके से लक और चांस के ऊपर डिपेंड नहीं है, तो उस केस में वो ट्रांजैक्शन वेजर नहीं कहलाएगी। ये हमारा एक केस लॉ हुआ था 1885 में। इस केस में कोर्ट की तरफ से जजमेंट आया था, it was held that if the result in the hand of one party then there is no wagering contract. अगर किसी भी एक पार्टी के हाथ में उस अनसर्टेन इवेंट का रिजल्ट हुआ तो उस केस में वो ट्रांजैक्शन जो है वेजर नहीं कहलाएगी। Due to this essential of wagering agreement, हमारा ये जो एसेंशियल एलिमेंट है Wagering Agreement का, कि Wagering Agreement के अंदर अनसर्टेन इवेंट पे किसी भी पार्टी का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, इसकी वजह से जो है स्किल बेस्ड इवेंट्स एग्जेम्प्ट हो जाते हैं फ्रॉम Wagering Agreement, यानी स्किल बेस्ड इवेंट जो है वो Wagering Agreement के अंदर नहीं आते। स्किल बेस्ड इवेंट कौन से होते हैं? ऐसे इवेंट जिसके अंदर किसी पर्सन की स्किल का इस्तेमाल होता है, इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होता है। तो जब कभी भी स्किल बेस्ड इवेंट की बात आती है तो वहां पर हम कह सकते हैं कि पार्टी के पास कंट्रोल तो है ना, थोड़ा बहुत कंट्रोल तो है, वो अपनी नॉलेज के बेस पे रिजल्ट को चेंज कर सकती है। तो कोई भी ट्रांजैक्शन जो स्किल बेस्ड होगी वो कभी भी Wagering Agreement के अंदर नहीं आएगी। बाकी जो ट्रांजैक्शन लक और चांस पे डिपेंड हो वो हमारी वेजरिंग ट्रांजैक्शन कहलाती है। इसका एग्जांपल देखो, A and B enter into an agreement that if A resign his job, B will pay rupees five thousand to A and A will pay rupees five thousand to B if he does not resign his job. Here A has the event under his control, hence not a wager. तो देखो यहाँ पर दो दोस्त हैं ए और बी, दोनों एक ही कंपनी में जॉब करते हैं। तो ए जो है बहुत बार काम के प्रेशर में आकर बी को बोल चुका है कि अब मैं अपनी जॉब को छोड़ रहा हूँ, अब मैं छोड़ रहा हूँ, और फिर जो है छोड़ता नहीं है। अब बी जो है उसकी बात को मजाक में लेने लग गया। बार बार ए जब बोलता है कि मैं जॉब छोड़ रहा हूँ, बी उस पर हंस देता है, बोलता है तू सिर्फ बोलता बोलता है, छोड़ता तो कभी है नहीं। तो ए एक दिन सच में सीरियसली आकर बोलता है कि मैं अब अपनी जॉब से रिजाइन कर रहा हूँ। बी फिर नहीं मानता, बी बोलता है झूठ बोल रहा है, इस बार भी नहीं छोड़ेगा, अगर तूने अपनी जॉब छोड़ दी मैं तुझे पांच हजार रुपए दूंगा। ए बोला ठीक है दे दे, ला पांच हजार रुपए। बी ने बोला पहले जॉब छोड़, छोड़ेगा तब मिलेंगे पांच हजार रुपए, अभी तो सिर्फ बोल ही रहा है, और अगर तूने जॉब नहीं छोड़ी तो तू मुझे बदले में क्या देगा। तो ए बोला अगर मैंने जॉब नहीं छोड़ी तो मैं तुझे पांच हजार रुपए दूंगा, मैं कह रहा हूं मैं जॉब छोड़ दूंगा। तो यहाँ पर क्या शर्त लग गई दोनों के बीच कि ए जॉब छोड़ेगा कि नहीं छोड़ेगा। अगर ए जॉब छोड़ता है तो बी ए को पांच हजार रुपए देगा, और अगर ए जॉब नहीं छोड़ता तो ए बी को पांच हजार रुपए देगा। तो ये जो इवेंट है ए की जॉब छोड़ने का, ये तो पूरा डिपेंडेंट किसके ऊपर है, ए के ऊपर। ए के अपने हाथ में है, वो जब चाहे जॉब छोड़ दे, चाहे तो शर्त जीत जाए चाहे तो शर्त हार जाए। तो यहाँ पर पूरा का पूरा कंट्रोल इस इवेंट का ए के पास है, तो इसलिए ये कभी भी Wagering Agreement नहीं कहलाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा no other interest in the event. तो ये हम पहले भी देख चुके हैं कि दोनों में से किसी भी पार्टी का अदर देन बैटिंग अमाउंट कोई भी दूसरा इंटरेस्ट नहीं होगा। हमने देखा था इंश्योरेबल इंटरेस्ट, इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इंश्योरेबल इंटरेस्ट होता है पार्टीज का, लेकिन यहाँ पर neither party should have any interest in happening और non happening of the event other than the sum और स्टेक ही विल विन और लॉस। इसको एग्जांपल से समझो। Sumit, an owner of a house, insures his house against fire with GIC. Sumit has to pay an insurance premium of rupees 5000 per month as per the term of the contract. If the house is destroyed by fire, GIC will pay the actual amount of loss suffered by him. Here Sumit has the interest in his house. Further on the happening of the event, that is fire, Sumit will not gain anything. Hence it is not a wager. तो यहाँ पर क्या बोला गया, सुमित एक पर्सन है जिसके पास अपना एक घर है, यानी वो एक घर का ओनर है। वो जो है अपने घर की सेफ्टी के लिए अपने घर का इंश्योरेंस करवाता है, जीआईसी करवाता है। ये जनरल इंश्योरेंस की बात हो रही है। जीआईसी का मतलब जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। प्रॉपर्टी का तो जनरल इंश्योरेंस होता है, और अगर सुमित अपने घर का ओनर है तो सीधी बात है उसके पास उसके घर का इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, यानी वो भी चाहता है कि मेरे घर को कुछ ना हो। मैंने आपको बताया था कि किसी भी सामान का, किसी भी पर्सन का इंश्योरेंस इंश्योरेंस कंपनी तभी करती है जब सामने वाली पार्टी के पास इंश्योरेबल इंटरेस्ट हो। तो सुमित के पास उसके घर का इंश्योरेंस है, यानी उसके पास इंश्योरेबल इंटरेस्ट है। अब सुमित जो है पांच हजार रुपए पर मंथ प्रीमियम भी पे कर रहा है। अब कल को अगर घर पे आग लग जाती है, घर डिस्ट्रॉय हो जाता है बाय फायर, तो जीआईसी जो है उसके लॉस का अमाउंट उसे पे कर देगी। पूरा अमाउंट पे नहीं होता, कुछ परसेंटेज 70-80% अमाउंट पे किया जाता है। तो जब हम एक्सेप्शंस पढ़ेंगे अपने Wagering Agreement के, तो वहां पर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस का हमारा स्पेसिफिक पॉइंट है, उसमें हम डिस्कस करेंगे सभी बातों को। तो यहाँ पर जो सुमित को इंश्योरेंस कंपनी पैसा वापस करेगी उसके घर के नुकसान का, तो वो सुमित के लिए गेन नहीं होगा, सुमित का तो नुकसान हो चुका है। तो जो भी पैसा उसे मिलेगा वो उसके नुकसान की भरपाई होगी, ना कि किसी भी तरीके का कोई गेन होगा। तो यहाँ पर दो बातें हैं जिससे हम कह सकते हैं कि इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट Wagering Contract नहीं होते। पहला, सुमित के पास इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट करने का इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, जबकि Wagering Agreement में कभी भी कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं होता, किसी भी तरीके का पार्टीज का इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए अदर देन बेटिंग अमाउंट। दूसरी बात, Wagering Agreement के अंदर हमेशा एक पार्टी को फायदा होता है और दूसरी पार्टी को नुकसान, यानी वहां पर गेन और लॉस की सिचुएशन तो आती है। लेकिन इंश्योरेंस के केस में यहाँ पर अनसर्टेन इवेंट के हैपन होने के बावजूद सुमित का कोई फायदा नहीं हुआ है। सुमित को भले ही जीआईसी ने उसका लॉस पे कर दिया, लेकिन वो लॉस सिर्फ उसके नुकसान की भरपाई है, उससे ज्यादा कुछ नहीं। तो सुमित को यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई गेन नहीं होगा और इंश्योरेंस कंपनी को तो उसका प्रीमियम मिल ही रहा था बदले में, तो उसका भी कोई वो नुकसान नहीं कहलाएगा। तो इसीलिए जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस होता है वो कभी भी Wagering Agreement नहीं कहलाता। तो क्लियर होगा आपको। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा फिफ्थ पॉइंट, जो कि है the promise must be to pay money और money worth on the happening और non happening of the uncertain event. तो यहाँ पर सिंपल सी बात कही गई है कि जो प्रॉमिस करा जाएगा, यानी पार्टीज जब आपस में गैम्बलिंग करेंगी, बैटिंग करेंगी, तो उसमें मनी की इन्वॉल्वमेंट होनी चाहिए। तो मैंने आपको पहले ही बोला था Wagering Agreement के अंदर जो बैटिंग करी जाती है उसमें हमेशा इन्वॉल्वमेंट ऑफ मनी होता है, तभी वो एग्रीमेंट Wagering Agreement कहलाएगा। तो हमारे पांच एसेंशियल एलिमेंट कंप्लीट हो गए। अब देखते हैं अपना नेक्स्ट पॉइंट जो कि है exceptions to the Wagering Agreement. तो Wagering Agreement को लेकर जनरल रूल क्या कहता है, सेक्शन नंबर 30 क्या कहता है कि Wagering Agreement वॉइड होते हैं। वॉइड का मतलब Wagering Agreement unenforceable by law होते हैं। लेकिन हम पढ़ने जा रहे हैं उसके एक्सेप्शंस। आप किसी भी चीज के एक्सेप्शंस पढ़ोगे उसका मतलब होता है कि यहाँ पर जनरल रूल फॉलो नहीं होगा। जितने भी पॉइंट्स नीचे हम पढ़ेंगे, यहाँ पर हम टोटल पांच पॉइंट्स पढ़ेंगे, पांच एक्सेप्शंस पढ़ेंगे। वो पांचों की पांचों एक्सेप्शंस के अंदर जो एग्रीमेंट होगा वो पूरी तरीके से वैलिड होगा और एनफोर्सेबल होगा। सबसे पहला है हमारा चिट फंड। चिट फंड क्या होता है, इसको एक एग्जांपल से समझो। चिट फंड की अगर मैं बात करूं, एक स्कीम है चिट फंड स्कीम, टोटल 50 मेंबर है उसमें। इस स्कीम में होना क्या है कि हर मेंबर जो है मंथली 1000 रुपीज की पेमेंट करेगा, यानी 1000 रुपए जो है सभी 50 मेंबर्स से लिए जाएंगे, इकट्ठे करे जाएंगे। तो टोटल कितने हो गए पहले महीने के? पचास हजार रुपए। हर मेंबर से एक एक हजार रुपए लिए टोटल पचास हजार रुपए हो गए। अब होगा क्या, इस पचास हजार रुपए को इकट्ठा करा जाएगा और महीने के आखिर में एक ऑक्शन अनाउंस किया जाएगा, यानी 50 जो मेंबर थे वो 50 मेंबर एक जगह पर इकट्ठे होंगे और उसके बाद बिड लगाई जाएगी। ऑक्शन के अंदर जिस तरीके से बिड लगाई जाती है बिड लगाई जाएगी। ऑक्शन के अंदर बिड हाईएस्ट जाती है, यानी जो हाईएस्ट बिड लगाता है वो जीत जाता है। लेकिन यहाँ पर उल्टा होगा, यहाँ पर क्या होगा, वो पर्सन बिड लगाएंगे जिनको पैसों की जरूरत होगी, जो पर्सन सबसे कम अमाउंट की बिड लगाएगा वो जीत जाएगा, उसको ये पैसा मिल जाएगा। तो अगर सपोज सबने बिड लगानी शुरू करी, पहले पर्सन ने 49,000 की बिड लगाई कि मुझे पचास हजार की बजाय सिर्फ 49,000 मिल जाए तो काम चल जाएगा, क्योंकि उसको अभी पैसों की जरूरत है। दूसरे ने बिड लगाई कि मुझे 48 मिल जाए, तीसरे ने बिड लगाई कि मुझे 46 मिल जाए तो काम चल जाएगा, चौथे ने लगाई कि मुझे 45 मिल जाए। अब इससे नीचे किसी और ने नहीं लगाई, तो जो चौथा पर्सन है जिसने 45,000 की बिड लगाई वो जीत जाएगा और उसको 45,000 रुपीज मिल जाएंगे। यानी 50 में से उसका कितने का लॉस हुआ, 5,000 का। 45,000 में वो मान गया, उसको पैसों की जरूरत थी, वो लेके चला गया। तो बचे हुए जो 5,000 हैं, टोटल 50,000 इकट्ठे हुए थे, तो जो 5,000 हैं वो अदर 49 मेंबर्स जो है उनमें आपस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। तो इस तरीके की स्कीम में क्या होता है, सोसाइटी के अंदर जो है कुछ लोग ग्रुप बना लेते हैं और हर मेंबर जो है मंथली थोड़ा-थोड़ा पैसा देता है ताकि एक ज्यादा अमाउंट बन जाए और जिस भी पर्सन को हर महीने उस अमाउंट की जरूरत होगी उसको वो अमाउंट मिल जाएगा। तो इससे सभी की मदद भी हो जाती है और थोड़ा बहुत सभी का बेनिफिट भी हो जाता है। जो 5000 बच गया था वो बाकी 49 मेंबर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो गया। फिर इसी तरीके से अगले महीने कोई और बिड करेगा, कोई और लोएस्ट बिडर होगा, उसको पैसा मिल जाएगा और जितना बचेगा 50,000 में से वो बचे हुए 49 मेंबर्स में बढ़ जाएगा। ऐसे ही चलता जाता है। तो इसको बोलते हैं हम चिट फंड स्कीम। और इस तरीके की अगर कोई स्कीम करी जाती है तो वो पूरी तरीके से वैलिड होती है और एनफोर्सेबल होती है। एक बार इसको पढ़ लेते हैं। A chit fund scheme has 50 members each paying a monthly instalment of rupees 1000 to have a first month pot of rupees 50,000। तो एक एक हजार रुपए करके पचास हजार रुपए पहले महीने में इकट्ठे हो जाएंगे। When the auction is announced the member who bid to take home the least amount of the chit fund wins the bid. तो ऑक्शन जब अनाउंस होगा तो उसमें जो भी मेंबर सबसे कम पैसा अपने घर ले जाने के लिए तैयार हो जाएगा वो बिड को जीत जाएगा। Let's assume that the winning bidder agrees to accept rupees 45,000 of the total chit fund value of that month. तो पचास हजार रुपए टोटल वैल्यू इकट्ठी हुई थी इस महीने की, उसमें से अगर मान लो कोई एक विनिंग बिडर है यानी वो पैंतालीस हजार रुपए ले जाने को तैयार हो गया, तो बचे हुए जो 5,000 होंगे वो अदर 49 मेंबर्स को आपस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। हाँ, वो 5,000 डिस्ट्रीब्यूट होने से पहले उस 5,000 में से एक छोटा सा हिस्सा जो है इस स्कीम के ऑर्गेनाइजर को मिलते हैं, यानी जिसने ये स्कीम ऑर्गेनाइज करी उसको छोटी सी फीस मिलेगी। उसके बाद 5,000 में से जो पैसा बचेगा वो बाकी इन 49 मेंबर्स के बीच आपस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ये होती है चिट फंड स्कीम। इस तरीके की कोई स्कीम चलाते हो तो आप पूरी तरीके से वैलिड होगी। हाँ, फ्रॉड मत करना। कई बार जो है आपने सुना होगा कई अलग-अलग तरीके की चिट फंड स्कीम चलती है जिसमें फ्रॉड होता है, तो फ्रॉड मत करना। अगर सोसाइटी के बेनिफिट्स के लिए कोई इस तरीके की स्कीम चला रहा हो तो वो वैलिड है। तो एक बार पढ़ लेते हैं इसको। Chit fund does not come within the scope of wager. In case of a chit fund a certain number of person decide to contribute a fix sum for a specified period and at the end of a month the amount so contributed is paid to the least bidder.
तो ये केस लॉ हुआ था एक हमारा 1927 में, इसमें कोर्ट की तरफ से जजमेंट आया था कि जो चिट फंड एग्रीमेंट होता है वो कभी भी Wagering Agreement नहीं कहलाता। It was held that a chit fund can not be a wager because although some of the member have a chance to gain, yet none of them have a chance to lose as the recovery of the amount contributed is assured even if the time period is unknown. तो यहाँ पर क्या बोला कोर्ट ने कि चिट फंड एग्रीमेंट कभी भी Wagering Agreement नहीं होता। चिट फंड के अंदर मेंबर्स के पास जीतने का चांस तो होता है लेकिन कभी भी हारने का चांस नहीं होता। इसका मतलब समझो, जो 5000 रुपए बच गए थे तो वो तो 49 मेंबर्स जो थे उनको एक्स्ट्रा गेन ही हो गया, फायदा ही हो गया। तो हर महीने जो डिफरेंस अमाउंट बचेगा वो सभी मेंबर्स में आपस में डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो हर मेंबर को गेन तो होगा हर महीने, लेकिन किसी भी तरीके का कोई लॉस नहीं होगा, क्योंकि जो पैसा आप मंथली कंट्रीब्यूट करोगे आखिर में वो पैसा आपको वापस मिल जाने वाला है। हर महीने कोई ना कोई मेंबर बिड लगा के पैसे को उठाते जाएगा, तो एक दिन तो घूम फिर के सभी का कंट्रीब्यूट करा हुआ पैसा उनको वापस मिल जाएगा। तो किसी भी तरीके का कोई नुकसान तो नहीं है, कोई लॉस होने के चांस तो नहीं है यहाँ पर। जबकि Wagering Agreement में क्या होता है, जितना चांस आपके जीतने का है उतना ही चांस आपके हारने का भी होना चाहिए। तो चिट फंड के अंदर गेन का चांस जरूर है लेकिन कभी भी लॉस का चांस नहीं होता, इसीलिए चिट फंड स्कीम कभी भी Wagering Agreement नहीं कहलाती। दूसरा एक्सेप्शन है हमारा स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन और कमर्शियल ट्रांजैक्शन और शेयर मार्केट। अब ये स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन क्या होती है, इसको एग्जांपल से समझो। एग्जांपल देखते हैं पहले इसका। सपोज यहाँ पर दो पार्टीज हैं, ए और बी। ए एक सेलर है और बी एक बायर है। ए क्या करता है, ए राइस बेचता है। तो एक दिन बी जो है ए के पास आता है और आकर कहता है कि मुझे 10 मैट्रिक टन राइस चाहिए। ए कहता है मिल जाएँगे। बी आया था ए के पास 15 जनवरी 2022 को, जिस दिन राइस का प्राइस कितना चल रहा था, 6000 पर मैट्रिक टन, और बी को चाहिए टोटल 10 मैट्रिक टन। तो बी कहता है ए को कि मुझे ये राइस आज नहीं चाहिए। तो ए कहता है कब चाहिए? बी ने बोला मुझे चाहिए ये राइस 15 जून 2022, यानी आज से 5 महीने बाद। आज 15 जनवरी है, मुझे चाहिए 15 जून। तो ए ने बोला मिल जाएँगे। बी कहता है मैं तुम्हारे साथ अभी एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूँ और एक प्राइस हम डिसाइड कर लेते हैं कि कल को राइस का प्राइस कम हो या ज्यादा हो, जो प्राइस हमने आज डिसाइड करा है उसी प्राइस पर तुम मुझे 15 जून को राइस सप्लाई करोगे। ए ने बोला ठीक है, कर लेते हैं एक एग्रीमेंट। तो दोनों ने आपस में मिलकर एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। कब करा? 15 जनवरी 2022 को, जिस दिन बी ए के पास आया था। उस दिन प्राइस चल रहा था 6000 रुपए पर मैट्रिक टन। अब क्या 6000 के प्राइस पर ए कॉन्ट्रैक्ट करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। ए कहेगा कल को प्राइस बढ़ जाएगा तो मैं 6000 पे सप्लाई क्यों करूं, तुम्हें आज थोड़ी ना चाहिए राइस, तुम्हें चाहिए 5 महीने बाद। तो बी ने बोला ठीक है, एक काम कर लेते हैं, 6000 रुपए आज का प्राइस है, हम 8000 रुपए पे कर लेते हैं। बी को लग रहा है कि प्राइस जो है कल को 8000 से भी ज्यादा हो जाएगा, तो इसीलिए वो सोच रहा है कि 8000 रुपए पे कर लेते हैं। 8000 मैट्रिक टन के हिसाब से तुम मुझे 5 महीने बाद 10 मैट्रिक टन राइस सप्लाई कर देना। ये सोच रहा है 5 महीने तो है, कितना बढ़ जाएगा, 6000 चल रहा है, ज्यादा से ज्यादा 6500 7000 हो जाएगा, इससे ज्यादा क्या होगा, मेरा तब भी फायदा ही है। तो यहाँ पर सेलर भी अपना फायदा सोच रहा है और बायर भी अपना फायदा सोच रहा है। तो दोनों आपस में एक एग्रीमेंट कर लेते हैं 15 जनवरी 2022 को। और ये एग्रीमेंट हुआ दोनों के बीच में कि प्राइस हम आज डिसाइड कर रहे हैं 8000 रुपए पर मैट्रिक टन, और डिलीवरी और पेमेंट की डेट किस दिन होगी, 15 जून 2022।
तो ये एग्रीमेंट हो गया ए और बी के बीच। अब 15 तारीख आई, यहाँ पर 15 छह कर लेना, 15 चार हो रखी है ना, तो अब डेट आई 15 छह 2022। तो 15 जून को मार्केट के अंदर राइस का प्राइस कितना हो गया, 11,000 पर मैट्रिक टन। अचानक से राइस का प्राइस बहुत तेजी से बढ़ा इन 5 महीनों के अंदर। तो ए ने तो सोचा था कि ज्यादा से ज्यादा कितना होगा, साढ़े छह सात हजार रुपये हो जाएगा, जबकि बी को लग रहा था कि 8,000 से ज्यादा हो जाएगा। तो बी ने जो सोचा वो सच हो गया, प्राइस जो है 11,000 चला गया, यहाँ पर बी का फायदा हो गया। तो अब बारी आई राइस सप्लाई करने की। तो 15 जून को ए जो है बी को राइस सप्लाई कर देगा 8,000 रुपये पर मैट्रिक टन के हिसाब से। एक ऑप्शन तो ये हो गया। अभी देखो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन भी निकल के आएगा। पहला ऑप्शन ये हो गया कि जो कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से कहा था ए जो है बी को 8,000 रुपये पर मैट्रिक टन के हिसाब से 10 टन राइस सप्लाई कर दे। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर एक और है, ए बी को कहेगा कि देखो मुझे पता है कि तुम मेरे से 8,000 रुपए के हिसाब से राइस खरीदोगे और तुम्हें ये राइस खुद कंज्यूम नहीं करने, तुम इसको फर्दर आगे सेल करने वाले हो, तुम मेरे से 8,000 रुपए में लेकर इसको 11,000 रुपए में बेचोगे और नेट पर टन पे 3,000 रुपए का प्रॉफिट कमाओगे। तो इससे अच्छा है कि मैं राइस को तुम्हें सप्लाई करूँ और फिर तुम इसे आगे सप्लाई करो, तुम्हें 3,000 पर मैट्रिक टन का फायदा होने वाला है। तो मैं राइस तुम्हें सप्लाई करता ही नहीं हूँ, तुम जो है मेरे से 3,000 रुपए के हिसाब से अपने 10 मैट्रिक टन का पैसा ले लो। यानी ए बी को कह रहा है कि जो डिफरेंशियल अमाउंट है 3000 पर मैट्रिक टन के हिसाब से 10 टन का कितना हो गया 30,000, तुम मुझसे 30,000 रुपए ले लो, बात खत्म करो। इससे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट तुम्हारी भी बच जाएगी, मेरी भी बच जाएगी, तुम्हारी मेहनत भी बच गई, मेरी मेहनत भी बच गई, तुम्हें जो फायदा होना था वो हो गया, मुझे जो नुकसान होना था वो वैसे भी हो गया। तो यहाँ पर दो ऑप्शन थे ए के पास, ए या तो सीधे सीधे डिलीवरी कर देता, कॉन्ट्रैक्ट को पूरा कर देता, दूसरा ए ने जो है बी को डिफरेंशियल अमाउंट दे दिया, बात खत्म हो गई। तो ये तो एक तरीके से शेयर मार्केट वाला कॉन्सेप्ट है। शेयर मार्केट के अंदर भी तो हम शेयर्स को खरीद लेते हैं और ये सोच के खरीदते हैं कि फ्यूचर में इसके प्राइस बढ़ जाएँगे तो हमें फायदा हो जाएगा। वैसा ही कुछ यहाँ पर भी हुआ, ए और बी ने आपस में राइस को लेकर कॉन्ट्रैक्ट करा था कि फ्यूचर में अगर प्राइस बढ़ता घटता है तो हमारा फायदा हो जाएगा। तो इसको हम बोलते हैं स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन, जहाँ पर आप फ्यूचर प्राइस को देखते हुए फ्यूचर के फायदे और नुकसान को सोचते हुए प्रेजेंट में कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो उसको हम बोलते हैं स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन। तो यही बात ये यहाँ पर कह रहा है। ये क्या कह रहा है कि स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन का मतलब क्या होगा, if at the time of entering into an agreement the intention was to take delivery but the agreement is finally settled the price as per fluctuation of prices, then it is called speculative transaction and it is not wager. तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट बनाते टाइम पर पार्टीज की इंटेंशन ये है कि वो गुड्स की डिलीवरी लेंगे, यानी ए और बी के बीच जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ था 15 जनवरी को, तो उस टाइम पर क्या दोनों पार्टीज की ऐसी कोई इंटेंशन थी कि हम पेमेंट देते टाइम पर डिफरेंस को सेटल कर लेंगे? ऐसा कुछ माइंड में था दोनों के? बिल्कुल नहीं था। वो तो ये सोच रहे थे ना कि ए जो है बी को राइस सप्लाई करेगा और बी उसको आगे फर्दर सेल करेगा। तो कॉन्ट्रैक्ट करते समय ए और बी दोनों में से किसी का भी डिफरेंस को सेटल करने की कोई भी इंटेंशन नहीं थी। लेकिन हुआ क्या, प्राइस में फ्लक्चुएशन आ गया, प्राइस जो है कुछ ज्यादा ही ऊपर नीचे हो गया, जिसकी वजह से मजबूरी में आकर उनको डिफरेंस को सेटल करना पड़ा। स्टार्टिंग में ऐसी कोई इंटेंशन नहीं थी, लेकिन बाद में फाइनली जो है डिफरेंस अमाउंट को सेटल करा गया। तो इस तरीके से कभी भी कोई एग्रीमेंट करा जाता है, कोई कॉन्ट्रैक्ट करा जाता है जिसमें कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम गुड्स की डिलीवरी की इंटेंशन होती है, तो उस केस में आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन कहलाएगी, लेकिन वो वेजर नहीं होगी। और वेजर नहीं होगी इसका मतलब आपकी ट्रांजैक्शन पूरी तरीके से वैलिड होगी, एनफोर्सेबल होगी। तो यहाँ पर हमें क्या ध्यान रखना है कि जब कॉन्ट्रैक्ट बनाया जा रहा है उस टाइम पर पार्टीज की इंटेंशन क्या थी, क्या प्राइस सेटल करने की इंटेंशन थी या गुड्स की डिलीवरी लेने की इंटेंशन थी। अगर गुड्स की डिलीवरी लेने की इंटेंशन थी, फिर चाहे भले ही लास्ट में प्राइस सेटल कर दिया गया हो, तो उस केस में कोई दिक्कत नहीं है, आपका एग्रीमेंट पूरी तरीके से वैलिड होगा। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम ही पार्टीज की इंटेंशन डिलीवरी लेने की नहीं थी, वो तो सीधे सीधे प्राइस के ऊपर सट्टा लगा रहे थे, यानी at the time of entering into an agreement there is no intention to take delivery, an agreement is to settle the price through fluctuation prices only. यहाँ पर सिर्फ प्राइस सेटल करने की इंटेंशन थी। जब आपका गुड्स की डिलीवरी लेने की कोई इंटेंशन ही नहीं है, आप गुड्स की डिलीवरी लेना ही नहीं चाहते, आप एग्रीमेंट कर रहे हो सिर्फ अपना प्रॉफिट कमाने के लिए, सिर्फ बीच का जो डिफरेंस अमाउंट है उसको सेटल करने के लिए, ए और बी के बीच अगर राइस देने की कोई इंटेंशन ही ना होती तो वो एग्रीमेंट वेजर एग्रीमेंट कहलाता और वॉइड होता। तो हमें यहाँ पर क्या ध्यान रखना है कि इंटेंशन क्या है पार्टीज की एग्रीमेंट करते टाइम। तो क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा games of skill and athletic competition. तो ये तो हमने ऊपर देख लिया कि अगर कोई स्किल बेस्ड इवेंट होता है जिसमें आपकी स्किल्स का इस्तेमाल हो रहा है, आपकी इंटेलिजेंस का इस्तेमाल हो रहा है, तो उस केस में आपका एग्रीमेंट कभी भी वेजर नहीं कहलाएगा। तो आखिर क्या कहता है ये, skill competition are not said to be a wager since the winning of such event required a substantial amount of skills and are not dependent on the probability of an uncertain event. तो स्किल कंपटीशन जो होते हैं जहां पर आपकी स्किल्स का, आपकी इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होता है, वहां पर कभी भी जीतना या हारना अनसर्टेन इवेंट के ऊपर डिपेंड नहीं होता। एग्जाम्पल की अगर बात करें, crossword puzzles, picture competition and athletic competition where prizes are awarded on the basis of skill and intelligence are the games of skill and hence such competition are valid. तो अगर जो क्रॉसवर्ड पजल्स होते हैं, पिक्चर कंपटीशन हो गया, एथलेटिक कंपटीशन हो गया, तो अगर इन सब में आपकी स्किल्स का इस्तेमाल हो रहा है, यानी जो कंपटीशन है वो पूरा स्किल बेस्ड है, तो फिर उस केस में आपके इन सबसे रिलेटेड सारे एग्रीमेंट पूरी तरीके से वैलिड होंगे। लेकिन यहाँ पर एक और बात कही गई है, according to the price competition act, जो प्राइस कंपटीशन एक्ट उसने क्या कहा है, price competition in game of skills are not wager provided the prize money does not exceed rupees one thousand. यानी प्राइस कंपटीशन एक्ट कह रहा है कि आपके जो गेम ऑफ स्किल यानी स्किल वाले गेम होंगे वो वेजर नहीं होंगे, प्रोवाइडेड यानी एक कंडीशन लगा दी, उनका जो विनिंग अमाउंट है वो एक हजार से ज्यादा नहीं होगा, प्राइस मनी वन थाउजेंड से कम होना चाहिए। अब ये बात कौन कह रहा है, प्राइस कंपटीशन एक्ट। ये लिमिट प्राइस कंपटीशन एक्ट ने लगाई है, जबकि Indian Contract Act ने इस तरीके की कोई कंडीशन नहीं लगाई, इस तरीके की कोई लिमिट नहीं लगाई। Indian Contract Act ने सीधे सीधे कहा है कि स्किल बेस्ड इवेंट जो होते हैं वो वेजर नहीं कहलाते, पूरी तरीके से वैलिड होते हैं, जबकि प्राइस कंपटीशन एक्ट ने वन थाउजेंड की लिमिट लगा दी। तो आपके एग्जाम में अगर प्राइस कंपटीशन की बात बोली जाए तो आप वन थाउजेंड की लिमिट वाला बता देना, तो अपने क्वेश्चन के हिसाब से आप इसका आंसर देख सकते हो। इस तरीके का कॉन्ट्राडिक्शन हो रखा है दोनों बातों में, तो एग्जाम में एग्जामिनर इस तरीके के क्वेश्चन नहीं पूछेगा जहां पर स्टूडेंट्स कंफ्यूज होंगे और एक क्वेश्चन के दो दो आंसर बन सकते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते कभी भी एग्जाम में। अब मैं बात करूं यहाँ पर एक और एग्जाम्पल की। अभी देखो हमने ऊपर देखा क्रॉसवर्ड पजल वाला जो गेम है, एग्जाम्पल के अंदर हमने देखा Crossword puzzle game, picture competition, ये सब जो है वेजर नहीं होते अगर ये स्किल बेस्ड हो। अब देखो यहाँ पर नीचे, a crossword puzzle was given in a newspaper. जो क्रॉसवर्ड पजल न्यूज़पेपर के अंदर आते हैं, आपने न्यूज़पेपर में देखा होगा, एक पजल आती है उसको सॉल्व करो और सॉल्व करके जो एडिटर होता है उसको भेजो, इस तरीके के कॉम्पिटिशन आते हैं न्यूज़पेपर में। तो एक क्रॉसवर्ड पजल अगर न्यूज़पेपर में दिया हो और ये कहा गया हो कि जिसका भी सॉल्यूशन मैच करेगा correspondent with the solution kept with the editor, जो एडिटर ने सॉल्यूशन बनाया उस सॉल्यूशन से जिस पर्सन का भी सॉल्यूशन मैच करेगा उसको फर्स्ट प्राइज मिलेगा। अब आप खुद सोच के देखो कितने सारे लोग होंगे जो उस न्यूज़पेपर को पढ़ेंगे, उसमें से उस पजल को सॉल्व करेंगे और पजल के आंसर को एडिटर को भेजेंगे और कई सारे लोगों का आंसर जो है उस एडिटर के आंसर से मैच करेगा। तो सभी को फर्स्ट प्राइज तो मिलेगा नहीं। अब एडिटर क्या करेगा, उन सभी सही आंसरों को एक जगह इकट्ठा करेगा और उसमें से लॉटरी के तरीके से कोई एक आंसर को चूज करेगा और वो आंसर को फर्स्ट प्राइज दिया जाएगा। तो भले ही स्टार्टिंग में लग रहा था ये स्किल बेस्ड है, लेकिन फाइनली क्या हुआ, ये प्राइज मिलना पूरा पूरा डिपेंड किसके ऊपर कर गया, चांस के ऊपर, लक के ऊपर। तो अगर चाहे फिर वो क्रॉसवर्ड पजल हो, कुछ भी गेम हो, अगर उसका प्राइस जीतना या हारना वो लक के ऊपर डिपेंड करता है तो फिर वो तो आपके लिए Wagering Agreement कहलाएगा। तो यहाँ पर ये जो न्यूज़पेपर में क्रॉसवर्ड पजल आया है, this is a game of chance and therefore a lottery and thus is a wager, तो ये वेजर कहलाएगा। नेक्स्ट है हमारा हॉर्स रेसिंग कंपटीशन। अब गवर्नमेंट ने जो है हॉर्स रेसिंग कंपटीशन को भी वेजर नहीं कहा, इनको भी वैलिड डिक्लेयर कर दिया। अब ऐसा क्यों करा गया, क्योंकि लॉ मेकर्स का कहना है कि जो हॉर्स रेसिंग कंपटीशन होता है उसमें हॉर्स की स्किल का इस्तेमाल होता है। कौन सा हॉर्स जीतेगा या हारेगा वो डिपेंड करता है हॉर्स की ट्रेनिंग को लेकर, उसको कैसा खाना खिलाया जाता था, उस सब चीजों के ऊपर डिपेंड करता है हॉर्स का जीतना या हारना। तो ये बात काफी हद तक सच है, लेकिन एक्चुअल में गवर्नमेंट ने इसको वैलिड इसीलिए करा क्योंकि इस कंपटीशन के अंदर गवर्नमेंट को अच्छा खासा टैक्स मिलता है। Section 30 of the Indian Contract Act provide that the agreement based upon the winning और losing of the horse will not be a void agreement. In such cases, any subscription or contribution of the value of rupees 500 or upwards made toward any prize or sum of money which is to be awarded to the winner of any horse shall not be unlawful. अब देखो यहाँ पर क्या कहा गया है कि अगर आप कोई कंट्रीब्यूशन करते हो, यानी जो हॉर्स रेस होता है उसमें जो है एक कूपन खरीदना होता है। जब भी आप हॉर्स रेसिंग में बैटिंग करते हो तो उसमें एक कूपन अमाउंट होती है कि इतने का कूपन खरीदना है। तो ये कह रहा है कि अगर आप कोई सब्सक्रिप्शन खरीदते हो, यानी कोई कूपन खरीदते हो जो कि 500 के अमाउंट से ऊपर है, यानी सीधे सीधे अगर आप 500 रुपए से ऊपर का सट्टा लगा रहे हो हॉर्स रेसिंग में, तो आपकी 500 रुपए से ऊपर की हॉर्स रेसिंग की बैट वो अनलॉफुल नहीं होगी, यानी वो लॉफुल होगी। अब यहाँ पर सवाल आता है 500 रुपए की लिमिट क्यों लगाई, क्योंकि हॉर्स रेसिंग जो है वो करते हैं अमीर अमीर लोग, जो बड़े बड़े लोग होते हैं, छोटे छोटे लोगों की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। जो 500 से कम वाले हैं उनके लिए तो वॉइड है, वो इस तरीके की बैटिंग नहीं कर सकते। बड़े बड़े लोगों की बात हो रही है जिनसे गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा टैक्स मिलता है, उन लोगों को बोला कि आप लगाओ आराम से बैटिंग करो हॉर्स रेसिंग में, आप 500 रुपए से ऊपर की जितनी मर्जी बैटिंग करो, आपकी बैटिंग को अनलॉफुल नहीं माना जाएगा, आपका एग्रीमेंट पूरी तरीके से वैलिड होगा। सीधी बात है, मैंने आपको बता दिया गवर्नमेंट अपने टैक्स के लिए ऐसा करती है, लेकिन इसके पीछे रीजन क्या दिया गया है और कुछ हद तक वो रीजन सच भी है। The reason is because Horse race are not only dependent on chance or luck, rather it depends more on prior preparation of the horse that includes practice, food, maintenance. The horse race is based more on the skill of the horse rather than luck. तो हॉर्स रेस जो है वो मोस्टली स्किल पे डिपेंड करती है, ना कि लक पे। तो इसके ऊपर एक केस लॉ भी हुआ था, कोर्ट में केस गया था 1968 में, जिसमें कोर्ट की तरफ से भी यही जजमेंट आया था। In this case the court differentiated horse racing as a game not based on chance, rather game based on skills. तो कोर्ट ने भी यही कहा कि हॉर्स रेसिंग गेम जो है वो स्किल के ऊपर डिपेंड करती है, ना कि चांस के ऊपर। और कोई चीज आपके स्किल के ऊपर डिपेंड कर रही है तो वो तो कभी भी Wagering नहीं कहलाती। यहाँ पर कोर्ट ने एक और बात कही थी, rummy is also the game based on skill. तो यहाँ पर कोर्ट ने क्या कहा कि जो रमी गेम होती है, जो ताश के पत्तों की गेम होती है, वो भी स्किल बेस्ड गेम है। स्किल बेस्ड गेम कैसे है? जब पत्ते बांटे जाते हैं तो बांटते समय तो लक है, लेकिन उसके बाद सारा मामला स्किल का आ जाता है। जो खेलने में एक्सपर्ट होगा वो जीतेगा। तो कोर्ट ने कहा कि ये जो रमी गेम है ये भी गेम बेस्ड ऑन स्किल है। कोर्ट ने इसको Wagering Agreement से बाहर कर दिया। एग्जाम्पल देखें एक दो। A and B enter into an agreement in which A promise to pay rupees 2 lakh provided Chetak wins the horse race competition. Chetak कौन है? एक घोड़ा जिसके ऊपर ए ने बैटिंग करी है 2 लाख रुपए की, तो ये एग्रीमेंट वैलिड है, ये Wagering ट्रांजैक्शन नहीं कहलाएगी। दूसरा एग्जांपल देखो, A entered into an agreement with the race course authority who was permitted to conduct the race course competition to contribute rupees 600 toward the money which was to be paid to the winner of the horse race to be held on a particular day. This is not a wager. तो यहाँ पर हॉर्स रेस कंपटीशन करवाया जा रहा है जिसमें कंट्रीब्यूशन कितना है, 600 रुपए। 500 रुपए की लिमिट थी, 500 रुपए से ऊपर की बैटिंग करोगे हॉर्स रेस कंपटीशन में तो पूरी तरीके से वैलिड होगा, तो इसलिए ये ट्रांजैक्शन वेजर नहीं होगी। नेक्स्ट है हमारा fifth point, contract of insurance. Insurance का कॉन्ट्रैक्ट मैंने आपको बता दिया, कभी भी वेजर नहीं होता। An insurance contract is a contract of indemnity which is used to safeguard the interest of one party और property against the damage and also has an insurable interest. तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस जो है वो एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी होता है। इंश्योरेंस का कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी के अंदर आता है। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी क्या होता है? ये एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जो दो पार्टीज आपस में करती हैं कि अगर एक पार्टी का कोई नुकसान हुआ, फिर चाहे वो किसी भी वजह से हुआ हो, चाहे कोई थर्ड पार्टी ने आकर उसका नुकसान करा हो, लेकिन दूसरी पार्टी उसके नुकसान की भरपाई कर देगी। तो इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट में भी यही होता है। सपोज एक पर्सन किसी ने इंश्योरेंस करवाया अपनी कार का, तो कॉन्ट्रैक्ट किसके बीच बना? उस पर्सन के बीच और इंश्योरेंस कंपनी के बीच। अगर कल को उसकी कार का कोई नुकसान हो जाता है, अब वो नुकसान चाहे उससे खुद से हो या कोई थर्ड पार्टी आके उसकी कार को नुकसान पहुंचा दे, दोनों ही केस में जो इंश्योरेंस कंपनी है वो उसके नुकसान की भरपाई कर देगी। तो ये कहलाएगा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, जहां पर जो है किसी पर्सन या उसकी प्रॉपर्टी के इंटरेस्ट को सेफगार्ड किया जाता है अगेंस्ट डैमेज। इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जब भी कोई पर्सन इंश्योरेंस लेता है तो वो यही चाहता है कि मेरी प्रॉपर्टी को कभी भी कोई नुकसान ना पहुंचे, क्योंकि उस पर्सन का उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर इंश्योरेबल इंटरेस्ट है। और अगर कल को उसकी प्रॉपर्टी को कोई नुकसान हो भी जाता है, लेट सपोज एक पर्सन ने कोई कार का इंश्योरेंस करवाया और कल को उसकी कार को नुकसान हो गया, तो उस केस में जो इंश्योरेंस कंपनी होगी वो उसको उसके लॉस का अमाउंट पे करेगी। तो यहाँ पर जो इंश्योरेंस कंपनी ने उसको पैसा पे किया, क्या हम कह सकते हैं कि ये पैसा उसका फायदा है, उसका गेन है? बिल्कुल भी नहीं।
उसके कार का नुकसान हुआ है, उसके कार के नुकसान की भरपाई है ये, ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी है। इंश्योरेंस का कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी होता है। तो इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट में अगर आपका कोई अनसर्टेन इवेंट हैपन भी हो जाए तो भी वो आपके लॉस की रिकवरी होती है, किसी भी तरीके का गेन नहीं होता। यही बात यहाँ पर लिखी हुई है, in this case when insurance claim is paid after the loss the insured party do not stand to win as it is only his actual loss which is compensated. Moreover, both insurance company and insured party never want that uncertain event of loss to happen. तो यहाँ पर कभी भी इंश्योरेंस कंपनी या इंश्योर्ड पर्सन कोई भी नहीं चाहता कि कोई अनसर्टेन इवेंट हो जाए जिसकी वजह से नुकसान हो जाए। तो दोनों में से कोई भी पार्टी नहीं चाहती ऐसा कुछ हो। So it is concluded that insurance contract are not a contract of wager and they are perfectly valid. Difference between की बात करें कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस और Wagering Agreement की, तो ये हम देख चुके हैं, सिर्फ एक बार इसको रीड करते हुए चलते हैं। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस की अगर बात करें, it is a contract to indemnify the loss. यहाँ पर लॉस को इंडेमनीफाई करा जाता है, यानी नुकसान की भरपाई होती है। Wagering Agreement के अंदर it is a promise to pay money और money worth on the happening और non happening of an uncertain event. Consideration की बात करें, the crux of insurance contract is mutual consideration. तो अगर इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो दोनों ही पार्टीज को कंसिडरेशन मिलता है। जिस पर्सन ने इंश्योरेंस करा रखा होता है वो पर्सन जो है अपना प्रीमियम पे करता है इंश्योरेंस कंपनी को, और कल को कोई नुकसान होता है तो उसको इंश्योरेंस कंपनी जो है पैसा पे कर देगी, तो उसको भी कंसिडरेशन मिल जाएगा। तो इंश्योरेंस के केस में दोनों ही पार्टीज को कंसिडरेशन मिल जाता है। जबकि Wagering Agreement की बात करें, there is no consideration between the two parties, there is just gambling for money. तो यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई कंसिडरेशन नहीं होता। दो लोग आपस में शर्त लगा रहे हैं तो कंसिडरेशन की बात कहाँ से आई, या तो कोई जीतेगा या तो हारेगा, बैटिंग अमाउंट जीतना या हारना है। तो ये एक जस्ट गैम्बलिंग है जो पैसों के लिए करी जा रही है। इंश्योरेबल इंटरेस्ट, इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट में इंश्योरेबल इंटरेस्ट प्रेजेंट होता है। Insured party has insurable interest in the life और प्रॉपर्टी सॉट टू बी इंश्योर्ड। तो अगर किसी पर्सन का इंश्योरेंस करवाओगे, कोई लाइफ इंश्योरेंस लोगे तो उस पर्सन की लाइफ को लेकर आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होगा, या कोई प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस कराओगे तो उस प्रॉपर्टी को लेकर आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होगा। जबकि Wagering Agreement के अंदर there is no property in case of wagering agreement, there is betting on others life and property. Wagering agreement के केस में कोई प्रॉपर्टी की बात तो होती नहीं है, यहाँ पर बैटिंग करी जाती है दूसरे की प्रॉपर्टी के ऊपर या दूसरे की लाइफ के ऊपर। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी की बात करें, except life insurance the contract of insurance indemnify the insured person against the loss. तो लाइफ इंश्योरेंस को छोड़कर बाकी सभी इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट में आपको आपके नुकसान की भरपाई हो जाती है, आपके लॉस को इंडेमनीफाई कर दिया जाता है। अब लाइफ इंश्योरेंस को क्यों छोड़ दिया? क्योंकि किसी पर्सन की लाइफ को कभी भी इंडेमनीफाई नहीं करा जा सकता। लाइफ इंश्योरेंस के केस में हमेशा ये कहा जाता है कि आपके लाइफ को हम एश्योर्ड कर रहे हैं, ना कि इंश्योर्ड कर रहे हैं। देखो, एश्योर्ड और इंश्योर्ड दो बातों में फर्क है। एश्योर्ड कर रहे हैं मतलब हम एश्योरेंस देते हैं कि अगर आपकी लाइफ को कुछ हो गया तो आपके फैमिली मेंबर्स को एक लमसम अमाउंट हमारी तरफ से पे कर दिया जाएगा उनके फ्यूचर के लिए। जबकि प्रॉपर्टी के केस में बात आती है इंश्योर्ड की, कि यहाँ पर कंपनी इंश्योर्ड करती है कि आपका जो भी नुकसान होगा आपके नुकसान की भरपाई कर दी जाती है। कभी भी किसी पर्सन की लाइफ की भरपाई नहीं करी जा सकती, लाइफ इंडेमनीफाई नहीं हो सकती, लेकिन जो प्रॉपर्टी है उसको इंडेमनीफाई करा जा सकता है। Wagering की बात करें, Wagering के केस में loser has to pay a fix amount on the happening of uncertain event. तो यहाँ पर तो कोई इंडेमनीफाई की बात नहीं है, जो हारेगा वो जीतने वाले को पैसा पे करेगा। एनफोर्सेबिलिटी की बात करूं, इंश्योरेंस का कॉन्ट्रैक्ट पूरी तरीके से वैलिड होता है, एनफोर्सेबल होता है, जबकि Wagering का एग्रीमेंट वॉइड होता है। प्रीमियम इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट में कैलकुलेशन ऑफ प्रीमियम होता है based on scientific and actuarial calculation of risk. तो इंश्योरेंस के केस में जो प्रीमियम की कैलकुलेशन होती है वो साइंटिफिक तरीके से करी जाती है, या फिर जो एक्चुरीज होते हैं, एक्चुरीज एक प्रोफेशन होता है जिनका काम होता है रिस्क का मेजरमेंट करना, अब चाहे वो किसी प्रॉपर्टी का रिस्क हो चाहे किसी की लाइफ का रिस्क हो। जबकि Wagering के केस में कोई लॉजिकल कैलकुलेशन तो होता नहीं है कि आप कितने अमाउंट की बैटिंग करोगे, जितना चाहो उतनी मर्जी अमाउंट की बैटिंग कर लो। पब्लिक वेलफेयर की बात करें, they are beneficial to the society. Insurance का कॉन्ट्रैक्ट बेनिफिशियल होता है सोसाइटी के लिए, जबकि Wagering कॉन्ट्रैक्ट जो है अगेंस्ट द पब्लिक वेलफेयर है। तो डिफरेंस बिटवीन हो गया, आपके एग्जाम में आए तो आप लिख सकते हो। अब यहाँ पर हमारा एक छोटा सा पॉइंट रह गया है जो कि है लॉटरी का। अब लॉटरी क्या होता है ये बात आप लोगों को अच्छे से पता है। तो यहाँ पर बात हो रही है लॉटरी के टिकट की। तो लॉटरी का टिकट भी तो एक तरीके का Wagering Agreement है। हम लॉटरी का टिकट खरीदते हैं, उसके बाद जो है एक लॉटरी नंबर निकल कर आता है जो कि विनिंग नंबर होता है। अगर जिसका भी लॉटरी नंबर उस विनिंग नंबर से मैच कर जाता है उसकी लॉटरी लग जाती है, यानी वो लॉटरी का प्राइस जीत जाता है। तो लॉटरी भी तो पूरी तरीके से लक और चांस के ऊपर डिपेंड करती है, तो इसलिए लॉटरी को भी Wagering Agreement कहा गया है। लेकिन यहाँ पर कुछ और बातें भी कही गई हैं, इसीलिए हम लॉटरी के पॉइंट को अलग से पढ़ रहे हैं। तो लॉटरी क्या हो गया, lottery is a game of chance and not of skill और नॉलेज। तो लॉटरी हमारा पूरी तरीके से गेम ऑफ चांस होता है, कोई भी स्किल और नॉलेज का इस्तेमाल तो नहीं होता। तो लॉटरी जो है दो तरीके की हो सकती है, एक ऑथराइज बाय गवर्नमेंट, दूसरी अनऑथराइज बाय गवर्नमेंट। अब देखो ये अनऑथराइज बाय गवर्नमेंट कहाँ पर है, इंडिया के अंदर दो स्टेट ऐसे हैं जहां पर लॉटरी अनऑथराइज है। अनऑथराइज का मतलब यहाँ पर लॉटरी इलीगल है। कौन से दो स्टेट हैं, एक गुजरात और दूसरा महाराष्ट्र। गुजरात और महाराष्ट्र के अंदर लॉटरी अनऑथराइज्ड है और बाकी अदर स्टेट्स जितने भी हैं वहां पर लॉटरी ऑथराइज्ड है। तो चाहे ऑथराइज्ड हो चाहे अनऑथराइज्ड हो, लॉटरी एक Wagering Agreement है, क्योंकि लॉटरी लगना या ना लगना, लॉटरी जीतना या हारना, वो लक और चांस के ऊपर डिपेंड करता है। तो लॉटरी हमेशा एक Wagering Agreement होती है और Wagering Agreement हमेशा वॉइड होते हैं। तो लॉटरी चाहे ऑथराइज हो चाहे अनऑथराइज हो, लॉटरी होती वॉइड ही है। लेकिन अगर लॉटरी अनऑथराइज बाय लॉ है उस केस में लॉटरी वॉइड के साथ साथ इलीगल भी होगी। मतलब जहां पर लॉटरी अनऑथराइज बाय गवर्नमेंट है वहां पर लॉटरी वॉइड प्लस इलीगल है, और जहां पर लॉटरी ऑथराइज बाय गवर्नमेंट है वहां पर लॉटरी सिर्फ वॉइड है। अभी तक हमने Wagering एग्रीमेंट्स के अंदर जितने भी टाइप के एग्रीमेंट पढ़े उन सभी में हमारा Wagering Agreement वॉइड था। लेकिन यहाँ पर लॉटरी के केस में अगर लॉटरी अनऑथराइज है तो आपका एग्रीमेंट Wagering तो है ही, और Wagering है तो वॉइड होगा, प्लस साथ में इलीगल भी होगा। अब Void Agreement क्या होते हैं, illegal Agreement क्या होते हैं, अगर इनके बीच आपको डिफरेंस नहीं पता तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है वॉइड और illegal Agreement को लेकर, तो आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं और अच्छे से अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। ये बात हमने अच्छे से देखी हुई है कि जो एग्रीमेंट इलीगल होते हैं वो हमेशा वॉइड होते हैं, और ऐसा जरूरी नहीं है कि हर Void Agreement इलीगल हो, ये बात आपको अच्छे से पता है। तो अगर लॉटरी अनऑथराइज बाय लॉ है तो वो वॉइड प्लस इलीगल होगी, और अगर कोई चीज इलीगल है तो वो पनिशेबल बाय लॉ भी है। अगर आप लॉटरी खरीदते हो अनऑथराइज स्टेट में, यानी गुजरात और महाराष्ट्र में, तो वहां पर लॉटरी खरीदना या बेचना पनिशेबल बाय लॉ है under section 294 A of the Indian Penal Code के अकॉर्डिंग। अब देखो, अगर कोई एग्रीमेंट हमारा वॉइड है तो ये बताओ क्या उसका कोलेटरल एग्रीमेंट भी वॉइड होता है? अब कोलेटरल एग्रीमेंट क्या होता है ये बात भी मैंने आपको बता रखी है, आप वॉइड और illegal Agreement वाली वीडियो देख लेना, वहां पर कोलेटरल एग्रीमेंट क्या होता है, उसका क्या इफेक्ट होता है, ये भी हमने अच्छे से समझा हुआ है। तो हमें पता है कि अगर कोई एग्रीमेंट वॉइड है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी कोलेटरल एग्रीमेंट भी वॉइड होगी, उसकी कोलेटरल एग्रीमेंट पूरी तरीके से वैलिड होती है, एनफोर्सेबल होती है। लेकिन अगर कोई एग्रीमेंट वॉइड प्लस इलीगल है तो उसकी कोलेटरल ट्रांजैक्शन भी इलीगल ही होगी। तो लॉटरी के केस में अगर आपसे पूछा जाए तो लॉटरी का एग्रीमेंट हमेशा Wagering Agreement होगा और Wagering Agreement हमेशा वॉइड होते हैं। लेकिन अगर उसमें भी अनऑथराइज बाय गवर्नमेंट है तो फिर वहां पर वॉइड प्लस इलीगल होगा, और इलीगल के केस में उसकी कोलेटरल ट्रांजैक्शन भी हमेशा इलीगल होती है, और ये पनिशेबल भी है under section 294 A of the Indian Penal Code. तो क्लियर हो गया आपको। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, इफेक्ट ऑफ Wagering Agreement. अभी तक हमने जितने भी Wagering Agreement पढ़े उन सब का इफेक्ट क्या होगा, आखिर उन एग्रीमेंट्स का होगा क्या? तो ये बात सेक्शन नंबर 30 ने पहले ही बता दी थी कि कोई भी एग्रीमेंट जो वेजर होता है वो वॉइड होगा। वॉइड होगा मतलब एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होगा। कल को सामने वाली पार्टी ने अगर आपको पैसा नहीं दिया तो आप कोर्ट से मदद नहीं मांग सकते कि मेरा पैसा दिलवा दो, ऐसी कोई बात नहीं हो सकती। तो इफेक्ट ऑफ मेन ट्रांजैक्शन, अगर Wagering Agreement की मेन ट्रांजैक्शन की बात करें, agreement by way of wager is void, section 30 ने बता दिया हमें। Thus the winner in wager can not recover the stake money from the other party to the agreement. तो जो वेजर का विनर होगा यानी जो सट्टे का विनर होगा वो कभी भी लीगली तो अपने पैसे की रिकवरी नहीं कर सकता। अगर दूसरी पार्टी उसको पैसा पे नहीं करती, पैसा देने से मना कर देती है, तो लीगली तो वो उसके खिलाफ कोर्ट में नहीं जा सकता, क्योंकि वेजर एग्रीमेंट वॉइड होते हैं और वॉइड एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होता। Even a new promise to pay the stake money upon a wager is also void. तो अगर कोई आप नया प्रॉमिस भी करते हो to pay the stake money, stake money मतलब Wagering अमाउंट, तो अगर आप कोई नया प्रॉमिस भी करते हो यानी कोई नया एग्रीमेंट भी करते हो जिसमें एक पर्सन दूसरे पर्सन को प्रॉमिस करता है कि मैं तुम्हारा Wagering अमाउंट पे कर दूंगा, तो वो नया वाला प्रॉमिस यानी वो नया वाला एग्रीमेंट भी आपका वॉइड होगा। तो वेजर अमाउंट को पे करने के लिए आप कोई भी एग्रीमेंट करो, कितने भी एग्रीमेंट करो, वो सभी एग्रीमेंट आपके वॉइड कहलाएंगे। Moreover, the money deposit with the third person to enable him to pay to the winner cannot be recovered by the winner. तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि अगर जो विनिंग अमाउंट है यानी जो पैसा बैटिंग जीतने के बाद विनर को मिलने वाला है, वो पैसा अगर किसी थर्ड पर्सन के पास डिपॉजिट कर दिया जाए और बाद में थर्ड पर्सन जो है विनर को पैसा देने से मना कर दे, तो उस केस में जो है विनर उस थर्ड पर्सन से अपने पैसे की रिकवरी नहीं कर सकता, can not be recovered by the winner. अब इसको एग्जांपल से समझो, पहले इसका एग्जांपल देखो। ए और बी दो पार्टीज हैं, enter into a Wagering Agreement, दोनों आपस में एक Wagering Agreement करते हैं and each deposit rupees 1000 with X, instructing him to pay the total amount to the winner. A और बी आपस में एक Wagering Agreement कर रहे हैं और दोनों ने ही एक एक हजार रुपए डिपॉजिट करवा दिए एक्स के पास। एक्स कौन है? थर्ड पर्सन, उसके पास जमा करा दिया और एक्स को कहा कि इस Wagering Agreement के अंदर हम दोनों में से जो भी जीतेगा उसको तुम ये वन थाउजेंड रुपीज दे देना। तो विनिंग अमाउंट किसके पास जमा हो चुकी है? एक्स के पास। तो अब यहाँ पर ए और बी में से कोई एक पर्सन जीता, वो गया एक्स के पास पैसा लेने के लिए, तो एक्स ने जो है उस विनर को पैसा देने से मना कर दिया, भगा दिया, बोला नहीं देता मैं पैसा। तो यहाँ पर जो विनर है वो लीगली एंटाइटल नहीं है कि वो क्लेम कर सके एक्स से पैसा, यानी जो थर्ड पर्सन है उससे पैसा क्लेम कर सके। Wagering Agreement के अंदर कभी भी आप किसी से भी अपने Wagering अमाउंट को क्लेम नहीं कर सकते। तो एक बार आपने थर्ड पर्सन को पैसा दे दिया तो थर्ड पर्सन चाहे तो वो पैसे को अपने पास रख ले, विनर को दे ही ना। तो विनर एंटाइटल नहीं है कि वो थर्ड पर्सन से यानी एक्स से अपने पैसे को क्लेम कर सके। और from the other party to the agreement, या फिर विनर इस बात के लिए भी एंटाइटल नहीं है कि वो अदर पार्टी यानी जिसके साथ उसने Wagering Agreement करा था उससे अपने विनिंग अमाउंट को रिकवर कर सके। यहाँ पर ए और बी के बीच आपस में एग्रीमेंट हुआ था, तो अगर लेट सपोज ए जीत जाता है तो ए सबसे पहले क्या करेगा, एक्स के पास पैसा मांगने जाएगा, और अगर एक्स ने पैसा देने से मना कर दिया तो ए बी के पास पैसा मांगने जाएगा। तो यहाँ पर क्या बोला है कि ए ना ही एक्स से पैसा रिकवर कर सकता है और ना ही बी से पैसा रिकवर कर सकता है, क्योंकि आप सब लोग आपस में एक Wagering ट्रांजेक्शन के लिए एग्रीमेंट कर रहे हो। तो लीगली जीतने वाला पर्सन विनिंग अमाउंट क्लेम नहीं कर सकता, कोई भी पर्सन किसी को पैसा देने के लिए लायबल नहीं है। Further if X paid the amount to the winner, the loser can not legally claim rupees one thousand from the winner और from the stake holder X. तो अगर कल को लेट सपोज मान लेते हैं ए जीत जाता है, तो अब यहाँ पर एक्स को बोला गया था कि जीतने वाली पार्टी को पैसा दे देना, तो एक्स ने जो है ए को पैसा दे दिया। तो अब यहाँ पर जो लूजर है यानी बी, वो एक्स के पास आकर अपने पैसे को वापस क्लेम नहीं कर सकता और ना ही बी उस पैसे को ए से वापस ले पाएगा। तो एक बार एक्स ने यानी थर्ड पर्सन ने विनर को पैसा दे दिया, उसके बाद लूजर ना ही उस पैसे को वापस थर्ड पर्सन यानी एक्स से क्लेम कर सकता है और ना ही विनर से क्लेम कर सकता है। If the loser demand rupees one thousand from the stake holder X, तो अगर लूजर ने वन थाउजेंड रुपीज डिमांड करे स्टेक होल्डर एक्स से, तो एक्स के पास ए और बी का पैसा पड़ा है, तो ए और बी में से कोई एक जीता होगा एक हारा होगा, यानी जो लूजर होगा वो भी ए और बी में से कोई एक होगा, और उन्होंने ही अपना पैसा किसको दिया था, एक्स को दिया था। तो क्या लूजर अपने पैसे की रिकवरी कर सकता है एक्स से? तो बिल्कुल यहाँ पर बोला गया कि अगर एक्स ने उस वन थाउजेंड को विनर को पे नहीं करा है तो लूजर चाहे तो उस पैसे को एक्स से रिकवर कर सकता है। लेकिन अगर एक बार उस थर्ड पर्सन यानी एक्स ने उस पैसे को विनर को दे दिया, उसके बाद अगर बाद में लूजर आता है और आके एक्स से अपना पैसा वापस माँगता है तो फिर उसको वो पैसा वापस नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर यही बात बोली गई है, if the loser demand rupees one thousand from the stake holder X before he has paid to the winner, he can recover his rupees one thousand from the stake holder. तो जब तक थर्ड पर्सन ने वो पैसा विनर को नहीं दिया है तब तक लूजर चाहे तो आकर अपने पैसे को वापस ले सकता है। तो इन्हीं सब बातों को जो है यहाँ पर दिया गया है, आप इसको यहाँ पर पढ़ सकते हो। मैं एक बार आपके लिए पढ़ देता हूँ। Moreover the money deposit with the person to enable him to pay the winner can not be recovered by the winner. तो अगर एक बार आपने मनी डिपॉजिट कर दिया थर्ड पर्सन के पास और थर्ड पर्सन को बोला कि ये पैसा विनर को दे देना, तो फिर चाहे कल को थर्ड पर्सन वो पैसा विनर को ना दे विनर उस पैसे को क्लेम नहीं कर सकता उस थर्ड पर्सन से, but the depositor may recover it from the stake holder if it has not been paid to the winner. लेकिन जो डिपॉजिटर है यानी ए और बी, वो उस थर्ड पर्सन से यानी उस स्टेक होल्डर से अपने पैसे को वापस रिकवर कर सकते हैं, लेकिन तब तक कर सकते हैं जब तक उस पैसे को उसने विनर को ना दे दिया हो। However where the money has already been paid to the winner it can not be recovered back from him. एक बार पैसा विनर को दे दिया उसके बाद वो पैसा वापस रिकवर नहीं हो सकता। तो क्लियर हो गया आपको? एक बार इस एग्जांपल को वापस पढ़ लेना। अब बात करें इफेक्ट ऑफ कोलेटरल ट्रांजैक्शन की। कोलेटरल ट्रांजैक्शन की अगर मैं बात करूं, कोलेटरल ट्रांजैक्शन क्या होता है? ऐसी ट्रांजैक्शन जो इंसिडेंटल है टू मेन ट्रांजैक्शन, यानी मेन ट्रांजैक्शन करने के लिए ही ये कोलेटरल ट्रांजैक्शन करी गई है। तो Wagering Agreement हमारा वॉइड होता है, इसका मतलब हमारी मेन ट्रांजैक्शन वॉइड है। तो मेन ट्रांजैक्शन वॉइड होने से कभी भी उसकी कोलेटरल ट्रांजैक्शन वॉइड नहीं होती। Void Agreement की कोलेटरल ट्रांजैक्शन पूरी तरीके से वैलिड होती है। इसको एग्जांपल से समझो, पहले एग्जांपल देखो। A took a bet of rupees 500 with B that a certain car would win in a certain car race. तो यहाँ पर दो पार्टीज हैं ए और बी। ए बेट लगा रहा है बी से, कितने की? 500 रुपए की। किस चीज में बेट लगाई जा रही है? कार रेस में। कार रेस में बेट लगाई जा रही है 500 रुपए की। तो ए के पास 500 रुपए भी नहीं है, बेट लगाने के लिए 500 रुपए भी नहीं है, फिर भी बेट लगा रहा है। तो ए जाता है अपने दोस्त सी के पास और जाकर कहता है मुझे 500 रुपए दे दे, मुझे बैटिंग करनी है। अब सी जो है ए का बड़ा अच्छा दोस्त है, तो सी ने बोला चल यार रख ले। सी ने ए को 500 रुपए का उधार दे दिया। ए 500 रुपए लेके आया और बैटिंग में लगा दिया। और बाद में क्या हुआ, ए जो है बैटिंग में हार गया। अब हार गया तो ए ने वो 500 रुपए बी को दे दिए। A lost the bet and paid rupees 500 to B. अब ए जो है इस पैसे को उधार लेके आया था सी से, उधार लेकर उसने बैटिंग लगाई थी और वो भी हार गया। वो ए और बी के बीच जो एग्रीमेंट हुआ वो तो Wagering Agreement है, ये तो क्लियर है। लेकिन जो एग्रीमेंट ए और सी के बीच हुआ है वो एग्रीमेंट तो लोन एग्रीमेंट है। सी ने ए को उधार पैसा दिया है, भले ही बैटिंग के लिए दिया हो। और ये एग्रीमेंट करा क्यों गया था ए और सी के बीच? ताकि जो है ए और बी वाला एग्रीमेंट हो सके। तो ए और बी वाला एग्रीमेंट हमारा मेन एग्रीमेंट है और ए और सी वाला एग्रीमेंट उस मेन एग्रीमेंट को करने के लिए करा गया कोलेटरल एग्रीमेंट है। तो ए और सी के बीच की ट्रांजैक्शन कोलेटरल ट्रांजैक्शन है और ए और बी की ट्रांजैक्शन मेन ट्रांजैक्शन है। तो आपका मेन ट्रांजैक्शन का एग्रीमेंट वॉइड है। तो मेन ट्रांजैक्शन का एग्रीमेंट वॉइड होने का मतलब ये तो नहीं है कि कोलेटरल ट्रांजैक्शन भी वॉइड हो जाएगी, बिल्कुल नहीं। Void Agreement की कोलेटरल ट्रांजैक्शन हमेशा वैलिड रहती है। तो यहाँ पर सी जो है ए से पैसे की रिकवरी कर सकता है। ए और सी के बीच जो कोलेटरल एग्रीमेंट हुआ था वो पूरी तरीके से वैलिड होगा। In this case the agreement between A and C is collateral to the wagering agreement, therefore it is not void. ये बात आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ, दोबारा बता दी मैंने यहाँ पर डिटेल में इसके बारे में हम बात कर चुके हैं हमारी इलीगल और Void Agreement वाली वीडियो के अंदर। वहां पर हमने कई सारे एग्जांपल देखे थे, आप उस वीडियो को जाकर देख लेना। A is liable to repay the amount of loan to C. तो क्लियर हो गया आपको। अच्छा एक बात बताओ, अगर मान लो ए और बी ने ये बैटिंग गुजरात या महाराष्ट्र में से किसी स्टेट में करी होती तो उस केस में भी क्या आपका आंसर यही होता, ए और सी के बीच के कोलेटरल एग्रीमेंट को हम वैलिड डिक्लेयर करते? बिल्कुल भी नहीं। अगर ये एग्रीमेंट ए और बी के बीच जो हुआ ये गुजरात या महाराष्ट्र कहीं पर भी होता तो गुजरात और महाराष्ट्र दोनों के ही अंदर आपकी बैटिंग के ट्रांजैक्शन यानी Wagering Agreement करना इलीगल है। तो ए और बी के बीच का एग्रीमेंट जो कि एक Wagering Agreement है, ये वॉइड के साथ साथ इलीगल भी होता, और कोई भी illegal agreement की कोलेटरल ट्रांजैक्शन हमेशा इलीगल होती है, ये बात हमें पहले से पता है। तो उस केस में ए और बी के बीच का एग्रीमेंट वॉइड प्लस इलीगल होता और ए और सी के बीच का जो कोलेटरल एग्रीमेंट है ये भी इलीगल कहलाता, और फिर उस केस में ए लायबल नहीं होता सी को पैसा लौटाने के लिए। तो हमें ध्यान रखना है कि एग्रीमेंट कहाँ पर हुआ है। मेन एग्रीमेंट अगर सिर्फ वॉइड है तो उसका कोलेटरल एग्रीमेंट पूरी तरीके से वैलिड होगा, लेकिन अगर main agreement void plus illegal है तो उसका कोलेटरल एग्रीमेंट भी इलीगल होगा। Therefore the transaction collateral to the main transaction are not void. तो समझ में आ गया आपको, क्लियर हो गया। तो अगर आपको इलीगल और वॉइड के बीच कोई कंफ्यूजन हो रही है तो इसका मतलब इलीगल और वॉइड को लेकर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। तो आप जाकर पहले अपने इलीगल और वॉइड के कॉन्सेप्ट को क्लियर करो, जाकर उस वीडियो को देखो, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये हमारे Wagering Agreement के सभी पॉइंट कंप्लीट हो गए। Wagering Agreement का हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब हम देखेंगे अपना नेक्स्ट टॉपिक। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram Group का लिंक मिलेगा, उसको जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी आप मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching this video.